मेरे प्यारे बच्चों नमस्कार। तो शुरू करते हैं इस क्लास को और इस क्लास में set 3 इंटरमीडिएट गणित 2018 के प्रश्नों को हल करवाएंगे। और अभी तक 2018 के दो सेट कंप्लीट करवा चुके हैं। जिन बच्चों ने सेट 1 सेट 2 कंप्लीट नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कंप्लीट कर लेना। और इस क्लास में सेट 3 के प्रश्नों को हल करवाएंगे। तो अभी तक आप लोगों ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो सबसे पहले सभी स्टूडेंट इस वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कर दें अपने फ्रेंड सर्किल में। तो इंतजार खत्म हुआ, उड़ाते हैं वन बाय वन प्रश्नों का गर्दा। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा प्रश्न पहले का का बताया गया है, यदि इतना बराबर इतना हो तो d y upon d x बराबर है। मेरे प्यारे बच्चों ये प्रश्न रिपीट है, कहाँ पे हो चुका है देख लो, 2020 का दूसरा सेट है, सेट कोड है 324 एक्स बी और प्रश्न बताया गया है सेवन का खा और उसका सेकंड पार्ट। तो यहाँ पे डायरेक्ट हम टिक लगा देते हैं, सी करेक्ट है। ठीक है, आपको कैसे लिखना है, यहाँ पे लिख देते हैं प्रश्न संख्या पहले का का, ऐसे आपको लिख लेना है। जब आप लोग पेपर देने जाओगे तो कॉपी पे आपको ऐसे लिखना है और जो भी विकल्प करेक्ट हो उसको आप लोग लिख लेना है। तो यहाँ पर सी बताया गया है log x upon log e x का होल स्क्वायर, तो एक नंबर प्राप्त हो गया। मेरे प्यारे बच्चों आपको प्रश्न दिख रहा है बहुविकल्पीय है, लेकिन 2020 का दूसरा सेट बताया है यहाँ पे और सेट कोड है 324 एक्स बी और प्रश्न बताया सेवन का खा उसका सेकंड पार्ट। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर जो यहाँ पे बताया गया यहाँ पर बहुविकल्पीय प्रश्न नहीं था और यहाँ पर बहुविकल्पीय है, तो इसको हम लगवा देते हैं। ठीक है, आपको सीख लेना है। और पिछली कई क्लास में हम ये भी बता चुके हैं बहुविकल्पीय आपको डायरेक्ट करना है। जैसे लगाने वाला अगर प्रश्न है तो कॉपी के लास्ट वाला पन्ना जो है वहां पे रफ कार्य डाल लेना है, वहीं पे लगा लेना है और स्टार्टिंग में आपको इतना लिखना है। ठीक है, क्योंकि एक नंबर का एक मिलेगा, डेढ़ या दो नहीं मिलेंगे। आपको लगा के नहीं आंसर शीट बताना है, डायरेक्ट आपको विकल्प बताना है यहाँ पे, इतना ध्यान रखना। ठीक है, सबसे पहले आपको लिख लेना है इतना, क्योंकि यहाँ पे क्या लिखा हुआ दिख रहा है, यदि। यदि का मतलब क्या होता है, दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे लिख देते हैं दिया है।
एक्स की घात वाई बराबर ई की घात में एक्स माइनस वाई। अब आपने एक रूल पढ़ा होगा, ई हटाएंगे इस तरफ लॉग आ जाएगा, लेकिन ये आधार किसका है, एक्स माइनस वाई। कहने मतलब है एक्स माइनस वाई घात है, आधार है ई। पहले इस घात का आधार था, लेकिन जब लॉग आ गया अब ये लॉग का आधार बन जाएगा, ठीक है, बराबर में एक्स माइनस वाई। अब आपको पता है यहाँ पर चर की घात चर है और लॉग भी है, तो लॉग में घात आगे आ जाती है। कर लो यहाँ पे y log x base e बराबर x माइनस का y, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे फार्मूला क्या लगा दिया हमने, लॉग एन की घात एम, घात आगे आ जाती है लॉग में, एम लॉग एन। अब यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है बताइए, यहाँ पर बाई, यहाँ पर बाई। हमसे कहा गया है कि dy upon D x ज्ञात कीजिए, तो हम क्या करेंगे, y का मान निकालेंगे x के पदों में, क्योंकि नीचे जो d के पास में x है इसी के सापेक्ष आपको अवकलन करना है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, y को इस तरफ लाएंगे, तो y प्लस का y log x base e बराबर में x। अब यहाँ से हम कॉमन ले लेंगे, क्या मिलेगा हमको, y, तो ब्रैकेट में इतना मिलेगा बराबर में x, ठीक है। अब यहाँ से आपको y का मान निकाल लेना है, इतना नोट करो। अब आगे बढ़ते हैं, अभी ये खत्म नहीं हुआ है, अभी सजा रहे हैं, अभी क्या कर रहे हैं, सजा रहे हैं, अभी अवकलन नहीं किया है। तो y बराबर आएगा x के अपॉन वन प्लस का लॉग x base ई। यहाँ पर जो दिख रहा है आपको अंश वटे हर, क्या दिख रहा है मेरे प्यारे बच्चों, अंश वटे हर। और जो अंश वटे हर दिख रहा है तो फार्मूला नहीं लगेगा अंश वटे हर का, याद होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा x के सापेक्ष अवकलन करने पर। यहाँ पर हमने क्या लिखा, x के सापेक्ष अवकलन करने पर। हमको कैसे पता चला कि x के सापेक्ष अवकलन होगा, यहाँ पे देखो d के पास में, नीचे देखो, नीचे d के पास में चर x है, यहाँ से पता चल गया, ठीक है। चलो भाई, बराबर के मेरी तरफ आपको d अपॉन डी एक्स रखना है, बराबर के उस तरफ आपको d अपॉन डी एक्स रखना है, रख लिया ना, ठीक है। यहाँ पे बेस ई हम चला रहे हैं। आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि जब हमने आपको पढ़ाया था लघुगणकीय फलन में अवकलन, तो नहीं लिखते थे बेस ई, लेकिन यहाँ पर क्यों लिख रहे हैं इसका भी रीजन आपको बता देते हैं। यहाँ पे देखो ई एक्स है, यहाँ पर ई एक्स है, वहाँ पर, तो इसलिए ई बेस हम लिख रहे हैं, ठीक है। आंसर सीट मैच करने के लिए हम लिख रहे हैं, इतना नोट कर लो। अब आगे बढ़ते हैं, ठीक है। D Y upon D X हो जाएगा ना, यहाँ पर हर इंटू अंश का अवकलन बताओ, एक्स का वन होता है, माइनस अंश इंटू हर का अवकलन, हर वन का zero, log x base e है तो क्या हो जाएगा वन अपान एक्स, अपान में देखो वन प्लस का लॉग एक्स बेस ई का होल स्क्वायर, क्योंकि हर का होल स्क्वायर होता है। इतना नोट करो, अभी ये ख़त्म नहीं हुआ है, आगे बढ़ेगा भाई, आगे बढ़ेगा तो बढ़ाएंगे। तो यहाँ पे देखो d y upon d x बराबर में यहाँ पे क्या मिला, वन प्लस का लॉग एक्स बेस ई, यहाँ पे एक्स से एक्स काट लो वन मिला, अपान में वन प्लस का लॉग एक्स बेस ई का होल स्क्वायर, वन माइनस का वन प्लस का कैंसिल हो गया। नोट करते रहो, नोट करते रहो आप लोग। तो d y upon d x बराबर यहाँ पे देखो लॉग एक्स बेस ई अपान में one plus log x base e है, लेकिन जो हमने आंसर शीट आपको बताई यहाँ पे लॉग ई एक्स है, तो देखो कैसे आएगा। इस वन के स्थान पर आपको क्या रखना है, ऐसे रखना है, ठीक है, क्योंकि लॉग जिसका बताना है अगर आधार वही है तो आंसर शीट वन होती है, तो हमने वन के स्थान पर इतना रख लिया। इतनी आपको जानकारी होना चाहिए, नहीं है तो हम आगे लिख देते हैं। देखो लॉग ए, लॉग ए और बेस ए तो वन, मतलब सेम टू सेम होना चाहिए, तो आंसर शीट वन होती है, ठीक है। इसमें लगा लो log m plus log n, log m n, तो यहाँ से लिखते हैं log x base e upon log base e, यहाँ पे लिखो या ना लिखो, और इसका क्या बन जाएगा होल स्क्वायर। ये आंसर शीट आ गई d y upon d x की। समझ में आ रहा होगा कि हमने यहाँ पर log m plus log n का फार्मूला लगाया है, होता है बराबर लॉग एम इंटू एन, ये होता है फार्मूला, ठीक है। नोट कर लो इसको। अब आगे बढ़ते हैं, अगला प्रश्न देख लो तब तक आप लोग क्या दिया है और क्या हमसे मांगा गया है। तो यहाँ पे हम नंबर चेंज कर देते हैं, कौन सा है, खा है, और ये विकल्प जो भी है इसको भी हटा देते हैं। चलो भाई यहाँ पर देख लो कौन सा करेक्ट होगा। यहाँ पर आपको बताया गया है निश्चित समाकलन का मान है, तो अगर रूट के अंदर जो लिखा है उसका अवकलन कर दें कितना मिलेगा टू एक्स, तो टू एक्स ऊपर होना चाहिए, क्योंकि प्रश्नावली सात दशमलव दो कंप्लीट करवाई थी प्रतिस्थापन विधि से। प्रतिस्थापन विधि के दो फार्मूले बताए थे, जो फार्मूले हर के लिए बनाए गए। तो रूट का एक फार्मूला है, बताता है रूट के अंदर जो भी है उसका अवकलन करो, अगर ऊपर वाला मैच हो जाता है, अगर रूट है तो टू रूट जिसका अवकलन करते हो वही लिखते हैं। तो ये आइडिया है, दो का गुणा करो दो का भाग कर दो, क्योंकि ऊपर टू एक्स नहीं है और हमें मिल रहा है अवकलन में टू एक्स। जैसे ही आपने टू का गुणा टू का भाग कर दिया, तुरंत ही टू रूट लिख दिया, टू से टू कैंसिल हो जाएगा क्योंकि बटे में एक दो है और रूट एक्स का अपान में अवकलन होता है, मीन्स समाकलन होता है टू रूट, ठीक है, तो इतना ही मिलेगा, इसमें लिमिट यूज कर लो, अपर रखेंगे फिर माइनस के बाद लोअर, तो रूट टू और माइनस का रूट वन, तो रूट टू माइनस वन कहाँ पे है रूट टू माइनस वन, ये बी, ये करेक्ट है, ठीक है, तो यहाँ पे लिख लो रूट टू माइनस का वन, एक नंबर प्राप्त हो गया। लेकिन आपके समझ में नहीं आया होगा, समझाते हैं इसको, देख लो बेसिक से लगवाते हैं, आई के बराबर लिख लो जीरो से वन एक्स और रूट में क्या है one plus x square d x. मेरे प्यारे बच्चों हमने यहाँ पे क्या कौन सा फार्मूला यूज़ किया देख लो, एफ डैश एक्स अपान में रूट में एफ एक्स, ठीक है ना, बताता है इसका अवकलन करो, अगर ये मिलता है ऊपर वाला तो रूट एक्स का, मेरे प्यारे बच्चों आपने डायरेक्ट सीखा होगा, अपान में अगर रूट है तो उसका समाकलन क्या होता है टू रूट एक्स, तो इसका हो जाएगा टू रूट एफ एक्स और प्लस का सी। ये फार्मूला हम यूज करेंगे यहाँ पे, ठीक है। चलो अवकलन करो इस रूट के अंदर, तो वन प्लस का एक्स स्क्वायर यही है, वन का जीरो, एक्स स्क्वायर का टू एक्स, तो हमको टू एक्स मिला। यहाँ पर केवल चर मैच हुआ है, एक्स एक्स मैच हो गया, टू नहीं मैच हुआ है। और एक जानकारी आपको दे देते हैं, याद रखना कि चर हमेशा मैच होगा, अचर मैच हो जाए तो ठीक है, नहीं मैच हुआ तो गुणा भाग कर लेना, लेकिन इतना ध्यान रखना है चर हंड्रेड परसेंट मैच हो जाता है, क्योंकि चर का गुणा भाग नहीं किया जाएगा, इतना ध्यान रखना है। अचर नहीं मैच होता है, हो भी जाता है। चलो भाई अचर नहीं मैच हुआ तो हम दो का गुणा दो का भाग कर देंगे, तो यहाँ पे लिख लो रूट में इतना और डी एक्स, ठीक है ना, कर दो इसका समाकलन रूट एक्स का अपान में, जैसे इसका किया अवकलन ये मिल गया, तो अपान में जब रूट एक्स होता है उसका समाकलन क्या होता है टू रूट एक्स होता है, तो आपको लिख देना है टू रूट, रूट में क्या लिखना है जो भी यहाँ पे, अब यहाँ पर आपको क्या करना है, हाँ लिमिट यूज करना है, और ये वन अपान टू लिखो यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पे वन अपान टू है, ठीक है। यहाँ पर जीरो से वन लिमिट यूज़ कर लो, दो से दो चला गया। अब अपर लिमिट रखोगे तो वन का square one minus lower limit रखोगे जीरो रखो, जीरो का स्क्वायर जीरो। भाई हल करो, यहाँ से रूट टू मिला पहले वाले रूट से और दूसरे वाले रूट से वन मिला, रूट वन का मान वन होता है, रूट टू माइनस वन, ठीक है, नोट कर लो। ये हमने बेसिक से लगा दिया है। अब आप लोग बताइए अगला जो भी प्रश्न है कौन सा उसमें विकल्प करेक्ट है।
फोर जी ट्रिक से बताएं आंसर शीट, पहले इसको हम चेंज कर देते हैं, फिर हम फोर जी ट्रिक से आंसर शीट बताएंगे। कहता है त्रिभुज के शीर्ष दिए गए हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल है। तो जैसे आपके शीर्ष हैं वैसे ही आपको लिख लेना है, वन जीरो, फिर फोर जीरो, फिर क्या है फोर फोर, ठीक है। आपको क्या करना है, बीच वाला पकड़ लेना है। क्या करना है, बीच वाला आपको पकड़ लेना है। याद रखना जो बता रहे हैं फोर जी ट्रिक में हर एक त्रिभुज के क्षेत्रफल में ये यूज होगी, चाहे शीर्ष चाहे जैसे दे दे, बीच वाला पकड़ना है, अपोजिट चिन्ह से लिखना है। प्लस चार है माइनस चार, ठीक है, प्लस जीरो है माइनस जीरो, लेकिन चाहे माइनस जीरो चाहे प्लस जीरो होता तो वो प्लस का ही, ठीक है, आपने समझ लिया होगा। अपोजिट चिन्ह से लिखना है। इसके नीचे, इसके नीचे जब लिखा तो यही आपको इसके नीचे भी लिखना है और इसके नीचे भी लिखना है। तो माइनस चार कामा जीरो यहाँ पर भी लिख लो और यहाँ पर भी लिख लो, ठीक है। और ये हमेशा कटेगा, हंड्रेड परसेंट बीच वाला काटना है आपको, ठीक है। ये प्लस चार माइनस चार कट गया, ये उड़ गया। अब ये आपको क्या करना है, जोड़ना है। माइनस चार प्लस एक माइनस का तीन मिला, यहाँ पे क्या लिख दें, जोड़ने पर, जोड़ने पर, ठीक है। यहाँ पे देखो जीरो, यहाँ पे जोड़ो चार, ठीक है। अब हम निकालेंगे क्षेत्रफल, एक बटा दो। अब कैसे लिखना है हम आपको बताते हैं। ये है बाहरी गुणन, पहले आपको बाहरी गुणन करना है, आपने इतना लिखा, फिर माइनस के बाद में आंतरिक गुणन, जो बता रहे हैं इसको सीखो, फोर जी ट्रिक है ये। पहले बाहरी गुणन फिर माइनस के बाद में आंतरिक गुणन। तो जीरो का जीरो में गुणा करेंगे कितना मिलेगा, जीरो ही मिलेगा। तो मेरे प्यारे बच्चों एक बटा दो, यहाँ से कितना मिला, चार तीन बारह, माइनस का बारह मिला, दो छंग बारह, तो माइनस का कितना मिला, छः। अब त्रिभुज का क्षेत्रफल कभी भी ऋणात्मक तो होता नहीं है, तो आपको माइनस हटा देना है। तो छः देखो कहाँ पे है, ये बी करेक्ट है। तो यहाँ पे विकल्प में लिख दो छः वर्ग इकाई लिखा है तो इकाई लिख दो, अगर मात्रक लिखा है मात्रक लिख दो। तो मात्रक लिखा है तो हम यहाँ पे मात्रक लिख देते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों एक नंबर पक्का हो गया। अब बेसिक से लगवा देते हैं, चलो बेसिक से सीख लो, इसको रफ कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। तो अगर आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया है अभी तक तो वीडियो को लाइक कर दो, सभी स्टूडेंट वीडियो को लाइक कर दें। अगर नए स्टूडेंट हो, चैनल से जुड़ना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि उसमें आपका ही फायदा है। जब भी हम अगली क्लास लाएंगे तो नोटिफिकेशन रैपिड फायर की तरह सबसे पहले आपको मिलेगा। ठीक है, बेसिक से देख लो। सबसे पहले क्या लिख लो, त्रिभुज के शीर्ष, त्रिभुज के शीर्ष। पहला क्या है? वन कामा जीरो, दूसरा क्या है? चार कामा जीरो, तीसरा क्या है? चार कामा चार, यही है, ठीक है। ये प्रश्न अगर हम बात करें, पाठ चार आपने पढ़ा होगा साड़िक, तो त्रिभुज का क्षेत्रफल का फार्मूला याद होगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं, त्रिभुज का क्षेत्रफल होता है बराबर एक बटा दो X one Y one one, X two Y two one, X three Y three one, यही फार्मूला है, रट्टा लगा लो, ठीक है। इसको हम ले लेते हैं एक्स वन, इसको ले लेते हैं वाई वन, इसको ले लेते हैं एक्स टू, इसको ले लेते हैं वाई टू, इसको ले लेते हैं एक्स थ्री, इसको ले लेते हैं वाई थ्री। अब आप मान तो रख ही सकते हो, लल्ला नहीं हो, मान रख सकते हो। यहाँ पे देखो X one Y one one zero और फिर लास्ट में वन आएगा, ठीक है। X two Y two four zero one, फिर X three Y three four four. चलो भाई, अब आपको प्रसार करना है, किसके सापेक्ष करोगे प्रसार? आपको दो जीरो दिख रहे हैं, जिस पंक्ति में या फिर जिस स्तंभ में लगातार दो जीरो दिख जाए उसी पंक्ति या फिर उसी स्तंभ के सापेक्ष प्रसार करते हैं। इतनी जानकारी आपको होना चाहिए। लगातार दो जीरो इसमें दिख रहे हैं तो सी टू के सापेक्ष ही आपको प्रसार करना है। चलो भाई आगे प्रसार करो, तो सी टू के सापेक्ष प्रसार करने पर करो भाई सी टू के सापेक्ष प्रसार वन अपॉन टू। अगर चिन्ह ना याद हो तो भाई देख लो, ये हैं चिन्ह, एक जैसा चिन्ह पास पास नहीं रहता है साड़िक में, ठीक है। अब प्रसार करने के लिए यहां से देखो माइनस है, ले लो जीरो ले लो, इसके लिए लिखना नहीं है ब्रैकेट में, इतना ध्यान रखना है, क्यों ब्रैकेट में कुछ भी आएगा, बाहर जीरो है बाकी सब जीरो। फिर यहाँ से चिन्ह उठाना है प्लस, यहाँ पे अभी अब उठाना है, इसके लिए भी ब्रैकेट में ना लिखो। फिर लास्ट में माइनस है, चार उठाना है, अब इसके लिए ब्रैकेट में लिखना है। कैसे छुपाएंगे भाई, छुपा लो, इसकी पंक्ति इसका स्तंभ छुपाओ, देखो ये छुप गया, तो आपको दिख रहा है ये गया ये गया, वन का वन में इंटू करेंगे वन मिलेगा, फिर चार का चार में गुणा करेंगे इतना मिलेगा, तो एक बटा दो, एक बटा दो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे माइनस का चार है, ठीक है, ब्रैकेट में मिला माइनस का तीन, अब तो उत्तर आ ही जाएगा, देख लो एक बटा दो, चार तीन बारह प्लस का आएगा, माइनस माइनस प्लस, दो छंग बारह, छः वर्ग इकाई, इकाई लिखो या मात्रक लिखो एक ही बात है, अगर मात्रक लिखा है तो मात्रक लिख लो। तो ये हो गया तीन हो गए हैं। चलो इतना तो नोट करो भाई, आगे बढ़ते हैं।
अगला देख लो विकल्प कौन सा करेक्ट होगा, इसको हम रफ कर देते हैं, नंबर यहाँ पे चेंज कर लेते हैं घा। इसकी भी फोर जी ट्रिक से आंसर शीट बताते हैं। अगर आप लोग वीडियो को नहीं लाइक करते हो, कर दिया करो भाई, आपके लिए देखो, आपके लिए ये देखो फोर जी ट्रिक बता रहे हैं। ये सब किसके लिए कर रहे हैं बताइए, ये सब आपके लिए ही कर रहे हैं। तो आपका भाई फर्ज है कि वीडियो को लाइक कर दिया करो। लाइक करने में क्या है भाई, उंगली हिलाने में क्या है, पैसे नहीं पड़ते हैं, उसके पैसे नहीं पड़ते हैं। लाइक करने के कोई पैसा नहीं पड़ेगा, ना ही सब्सक्राइब करने पर कोई पैसा पड़ेगा, कोई पैसा नहीं पड़ेगा। फ्री में लाइक होता है, फ्री में सब्सक्राइब होता है और फ्री में ही बेल आइकन प्रेस होता है। बेल आइकन तो जरूर प्रेस करोगे, क्योंकि अगली क्लास जब लाएंगे तो नोटिफिकेशन यूट्यूब द्वारा रेपिड फायर की तरह सबसे पहले मिलेगा, सबसे पहले। तो फोर जी ट्रिक्स थे, हम क्या करेंगे, इसके आंसर शीट निकालेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, एक आव्यूह दिया गया दो क्रॉस दो कोटि का, कहता व्युत्क्रम है। देखो दो क्रॉस दो कोटि का हमने लिख लिया, जो भी दिया गया तेरह है, इक्कीस है, माइनस नहीं पड़ते हैं, वो दिमाग में रखते हैं, आप लोग भी रखना। तो मेरे प्यारे बच्चों, अगर बात करें ए इनवर्स की, मतलब यहाँ पर क्या लिखा है, व्युत्क्रम। अब व्युत्क्रम तो जानते हो ना भाई, व्युत्क्रम नहीं जानते हो फिर क्या जानते हो, पढ़ाई लिखाई छोड़ दो। अरे भाई व्युत्क्रम तो ये होता है। अब देखो यहाँ पे करना क्या है, फार्मूला तो आपने पढ़ा ही होगा, adjoint A upon mod A, ये फार्मूला पढ़ा कि ये भी नहीं पढ़ा, ये पढ़ा होगा। यहाँ से साढ़े का मान निकालो तो माइनस का सेवन निकलेगा, निकाल लेना भाई, निकलेगा भाई। फोर जी ट्रिक किसके लिए है, एडजॉइंट ए के लिए। जब दो क्रॉस दो कोटि का आपको साढ़े के मिल जाए, मीन्स आव्यूह मिल जाए, तब आपको करना क्या है, विकर्ण के अवयव देखना है। सबसे पहले किसके देखना है, विकर्ण के अवयव। स्थान चेंज करना है, माइनस वन ऊपर जाएगा, वन नीचे जाएगा। विकर्ण के अवयव के स्थान चेंज कर देना है। इसके बाद जो भी अवयव बचेंगे, कहने का मतलब है विकर्ण के अलावा जो भी अवयव बचेंगे उसमें माइनस से गुणा कर देना है। तो ये प्लस है, माइनस का हो जाएगा, ये भी माइनस का हो जाएगा, माइनस से गुणा करना है विकर्ण के अलावा जो भी अवयव है। ठीक है, माइनस यहाँ पे माइनस से गुणा कर दो, आव्यूह में करना है, आपको पता है सभी अवयवों में गुणा होता है। तो ये वन प्लस का हो जाएगा, ये भी प्लस का, ये प्लस का, ये माइनस का। तो मेरे प्यारे बच्चों आंसर शीट देख लो, देख लो भाई, एक बटा सात, एक बटा सात ए में है, बी में है, सी में, सभी में है भाई। तेरह इक्कीस देख लो, तेरह इक्कीस किस में है, तेरह इक्कीस ये है ए, विकल्प ए।
तो एक बटा सात one three two minus one, ये तो हो गया। तो बेसिक से इसको क्या लगवाएं, आप लोग जानते हो लगाना, लगा लेना बेसिक से, क्या है बेसिक से तो हो ही जाएगा यार, क्योंकि दो क्लास दो कोटि का अगर व्युत्क्रम नहीं निकाल पाए तो भाई चुल्लू भर पानी में डूब के मर जाओ, बेसिक से अगर नहीं लगा पाए। हमने देखो बहुविकल्पीय में बता दिया है कौन सा, कर लेना बेसिक से, कोई दिक्कत नहीं है, हो जाएगा भाई, हो जाएगा। अब अगला देखो अड़ा, भाई इसकी फोर जी ट्रिक नहीं है, हम बता देते हैं। स्पर्श रेखा और अभिलंब का प्रश्न आ जाए, कोई फोर जी ट्रिक नहीं है, लगा के ही आंसर शीट बताना है। चेंज कर देते हैं पहले इसको हम, कौन सा नंबर है, अड़ा है, अड़ा, ये लो अड़ा। अरे भाई इंक फैल गए, फैल गए, फैल गए, फैल गए, अरे भाई क्या हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर विकल्प बाद में करेंगे यार। यहाँ पे क्या लिखा है, वक्र दिया गया है कि किस बिंदु पर स्पर्श रेखा की प्रवणता बताया शून्य, और यहाँ पर क्या बताया बिंदु, बिंदु ज्ञात करना है, प्रवणता दे दी गई है शून्य। ठीक है, तो क्या करेंगे यहाँ पे दिया गया वक्र, चलो भाई वक्र लिख लो, y बराबर एक्स स्क्वायर माइनस का छः एक्स प्लस का आठ। अब प्रवणता शून्य है, आपको पता है, ये हम यहाँ से निकाल लेंगे। कैसे, अवकलन करना पड़ता है एक बार, करो भाई x के सापेक्ष अवकलन, तो यहाँ पे टू एक्स माइनस का छः। अब बिंदु, बिंदु तो है नहीं मेरे पास, फिर भी हम बिंदु क्या लेंगे, x one comma y one. ठीक है, इस पर स्पर्श रेखा की प्रवणता हम निकालेंगे। मेरे प्यारे बच्चों, जब प्रश्न में बिंदु पूछा जाए तो ये जो आपको दिख रहा है वक्र, या करके x को एक्स वन से और y को वाई वन से आपको लिखना है। ये बात हमने पढ़ाई, ये बात हमने आपको बताई थी जब हमने स्पर्श रेखा और अभिलंब आपको पढ़ाया, पार्ट छः की बात है, अवकलज के अनुप्रयोग। तो हमने यही बताया था जब भी प्रश्न में बिंदु पूछा जाए और स्पर्श रेखा या अभिलंब का प्रश्न है तो वक्र को या करके y को वाई वन से x को एक्स वन से लिखना है और इसे समीकरण एक डालना है, इतनी बात बताई थी। और यहाँ पर x one comma y one से लिखा है तभी यहाँ पर हमने लिखा है। प्रवणता यम बराबर निकालेंगे, यहाँ पे देखो प्रवणता यम बराबर क्या होता है, ये फार्मूला है, ये क्या है, फार्मूला है। चलो भाई ये आंसर शीट है, रख दो x के स्थान पे एक्स वन, यहाँ पे y नहीं है, होता तो वाई वन रखते, है ही नहीं, x के स्थान पर एक्स वन रख लो। और प्रवणता उसने क्या दे रखी है, ये देखो यहाँ पे बताया स्पर्श रेखा की प्रवणता शून्य है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, नोट कर लो इतना।
उसने बोला है चूंकि स्पर्श रेखा की प्रवणता जीरो है और हमने क्या निकाला टू एक्स वन माइनस का सिक्स इक्वल जीरो। यहाँ से एक्स वन का मान निकालो, यहाँ से क्या निकालो, एक्स वन का मान बराबर छः, तो एक्स वन बराबर छः बटे दो, दो तिया छः, एक्स वन बराबर तीन। अब ये एक्स वन का मान किसमें रखेंगे, समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखो, समीकरण एक डाला है ना वहीं पे रखो। तो क्या था, वाई वन बराबर एक्स वन स्क्वायर फिर माइनस का सिक्स एक्स वन प्लस का एट, यही था ना, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये एक्स वन रख लो, तो तीन का स्क्वायर डायरेक्ट हम लिख देते हैं नौ, फिर यहाँ पे तीन रखोगे अठारह और यहाँ पे प्लस का आठ। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ से थोड़ा और हल करके लगाते हैं आगे। तो वाई वन का मान नौ माइनस का दस, अठारह में से आठ जाएगा माइनस का दस मिलेगा, तो वाई वन बराबर माइनस का एक, दस में से नौ जाएगा माइनस का वन आएगा। तो बिंदु हमें पता चल गए, हमने जो बिंदु लिया था एक्स वन वाई वन, अब मान तो पता चल गया ना, एक्स वन का मान तीन है, वाई वन का मान माइनस तीन है। तो विकल्प कौन सा करेक्ट है यहाँ पे, बी करेक्ट है, तीन माइनस का एक, तो तीन माइनस का एक, ठीक है। प्रश्न जो है पहला तो कंप्लीट हो गया, अब दूसरे प्रश्न की ये बारी नहीं करेंगे, उसके साथ कोई यारी, जल्दी इतना नोट कर लो। अब आपको प्रश्न दूसरे का का देख लेना है। यहाँ पर बताया गया है यदि a बराबर इतना b बराबर इतना तो a प्लस बी का मान ज्ञात कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों ये प्रश्न पार्ट तीन से लिया गया है, आव्यूह से, ठीक है। पहले यहाँ पे लिख लो दूसरे का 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 हल। अब यहाँ पे आपको क्या लिखा हुआ दिख रहा है, यदि, यदि का मतलब क्या होता है, दिया है। तो आपको यहाँ पे क्या लिखना है, दिए गए आव्यूह, दिए गए आव्यूह आपको लिख लेना है। ए बराबर पहला अवयव है कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है, दूसरा अवयव है साइन स्क्वायर एक्स, तीसरा अवयव है साइन स्क्वायर एक्स और चौथा अवयव है कॉस स्क्वायर एक्स। अब आपको बी आव्यूह लिख लेना है। पहला अवयव है साइन स्क्वायर एक्स, दूसरा अवयव है कॉस स्क्वायर एक्स, तीसरा अवयव है कॉस स्क्वायर एक्स और चौथा अवयव है साइन स्क्वायर एक्स। हमसे कहा गया है कि a प्लस बी का मान निकालिए, तो a प्लस बी बराबर क्वेश्चन मार्क, ठीक है, यहाँ पे लिख लो नौ, a प्लस बी, ठीक है, आव्यूह लिख लो, cos square x sine square x sine square x और कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है ना। ये हमने क्या किया, अब ये लिख लिया cos square x sine square x sine square x cos square x. अब आपको बी आव्यूह के अभी अब यहाँ पे लिख लेना है। पहला अवयव है साइन स्क्वायर एक्स और दूसरा अवयव है कॉस स्क्वायर एक्स और तीसरा अवयव है कॉस स्क्वायर एक्स और चौथा अवयव है साइन स्क्वायर एक्स। मेरे प्यारे बच्चों, सम्मुख अवयव जोड़ना है आमने सामने। पहला अवयव पहले अवयव के साथ जुड़ेगा, जोड़ लो तो क्या है कॉस स्क्वायर एक्स प्लस का साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है। दूसरा अवयव दूसरे अवयव के साथ जोड़ लो तो sine square x plus cos square x. अब तीसरा अवयव तीसरे अवयव के साथ जोड़ लो तो साइन स्क्वायर एक्स प्लस का कॉस स्क्वायर एक्स, तीसरा अवयव तीसरे अवयव के साथ जोड़ लो तो कॉस स्क्वायर एक्स प्लस का साइन स्क्वायर एक्स, ठीक है ना। तो हमें पता है यहाँ पर देखो cos square x plus sine square x, यहाँ पर देखो चाहे यहाँ पे चाहे यहाँ पे sine square theta plus cos square theta formula है, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं साइन स्क्वायर थीटा प्लस का कॉस स्क्वायर थीटा होता है बराबर वन, ये आपको यूज करना है, ठीक है। एक लाइन जो है लिखेंगे आंसर शीट आ जाएगी। थोड़ा रेबिट फाइल ले लेते हैं इसको, चलो इसके आगे लिख लो आप, आप लोग ए प्लस बी बराबर वन फिर वन फिर वन वन। चलो भाई नोट कर लो, ये तो कंप्लीट हो गया। अगले प्रश्न की बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई आ रही, इसको भी हटा देते हैं। नंबर चेंज कर लो, क्या कर लो, नंबर तो चेंज कर लो भाई, नंबर तो चेंज कर लो। चलो यहाँ पे देखो, चलो भाई देख लो यहाँ पर क्या बताया है, यदि इतना बराबर इतना है तो कॉस टू एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ये प्रश्न किस पार्ट से लिया गया, पार्ट दो से लिया गया है, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन से, ठीक है। लगवाते हैं, यहाँ पर भी लिखा यदि, यदि का मतलब क्या होता है, दिया है, तो आपको लिख लेना है यहाँ पे दिया है, क्या दिया है, tan inverse three upon four equal में एक्स, ठीक है ना। यहाँ से आपको मान निकालना है टेन एक्स का, टेन को मीन्स टेन इनवर्स को उस तरफ लेके जाएंगे तो इनवर्स हट जाएगा, तो टेन एक्स का मान निकला है कितना, तीन बटे चार, ठीक है। इसे समीकरण एक डालो और हमको क्या ज्ञात करना है, कॉस टू एक्स का मान। चलो भाई एक फार्मूला होता है कॉस टू एक्स बराबर वन माइनस का tan square theta upon one plus का टेन स्क्वायर थीटा।
यही फार्मूला होता है, ठीक है। चलो भाई मान रखो, तो वन माइनस का यहाँ पर देखो एक्स अगर कोण है तो आपको एक्स ही यहाँ पे लिखना है, इतना ध्यान रखना है, जो भी कोण है वही कोण आपको लिखना है। कॉस टू एक्स का मान ज्ञात हो जाएगा, टेन एक्स का मान तीन बटे चार रख लो, तो वन माइनस का तीन बटे चार का whole square upon one plus का तीन बटे चार का होल स्क्वायर। जल्दी नोट करो इतना, इसके बराबर आपको लिख लेना है कॉस टू एक्स, जल्दी से नोट करो। अब इसको आगे बढ़ाते हैं, अभी ये ख़त्म नहीं हुआ है, ठीक है। अब आपको यहाँ से उतार लेना है, कॉस टू एक्स बराबर वन माइनस का कितना हो जाएगा, तीन का स्क्वायर बताओ नौ, चार का स्क्वायर सोलह, अपान में तीन का स्क्वायर नौ, चार का स्क्वायर सोलह, लघुत्तम ले लो सोलह, तो सोलह माइनस का नौ, नीचे ले लो लघुत्तम सोलह, सोलह प्लस का नौ, ये सोलह से सोलह कैंसिल हो जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, इतना नोट करो ये किसके बराबर चल रहा है, कॉस टू एक्स के बराबर चल रहा है। तो ऊपर बताओ क्या मिला, सोलह माइनस का नौ, नीचे सोलह प्लस का नौ, तो सोलह में से नौ जाएंगे कितना मिलेगा सात, सोलह नौ पच्चीस, तो कॉस टू एक्स का मान आ गया सात बटे पच्चीस। दो प्रश्न हो गए, अगले प्रश्न की बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। चलो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा रैपिड फायर इसको ले लेते हैं। नंबर चेंज कर लो, क्या कर लो आप लोग, नंबर चेंज कर लो। यहाँ पे क्या है गा, ठीक है। यहाँ पर क्या बताया गया, सिद्ध कीजिए कि ए स्टार बी बराबर ए प्लस टू बी द्वारा परिभाषित star such that R tends to R फिर टेंस टू आर, ठीक है, क्रम भिन्न में नहीं है। मेरे प्यारे बच्चों ये प्रश्न किस पार्ट से लिया गया है, पार्ट एक से लिया गया है, संबंध एवं फलन से, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या लिखना है, अगर आपको प्रश्न में दिख जाए प्रतिचित्रण तो सबसे पहले लिखना पड़ता है, तो यहाँ पे लिख लो प्रतिचित्रण। बताया गया है star such that R cross R फिर टेंस टू आर, ठीक है, star such that R tends to R means R cross R फिर टेंस टू आर. इसी के सामने आपको लिखना है, क्या लिखना है, ए स्टार बी बराबर ए स्टार बी बराबर ए प्लस का टू बी, ठीक है ना। यहाँ पर देखो क्रम भिन्न में नहीं है, फार्मूला तो आपने पढ़ा होगा, यहाँ पे लिख देते हैं ए स्टार बी बराबर होता है ए बी स्टार ए। देखो यहाँ पर ए पहले बी बाद में, बराबर में बी पहले ए बाद में, ये फार्मूला होता है। कहता है क्रम भिन्न में नहीं है तो इसका मान और इसका मान बराबर नहीं निकलेगा, not equal कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हेडिंग डाल लो, क्रम विनिमय, क्रम विनिमय, ठीक है, ए स्टार बी बराबर ए स्टार बी का मान दिया गया है, समीकरण नंबर एक डालो, वी स्टार ए, कुछ नहीं करना है। देखो यहाँ पे ए पहले, ए पहले, बी बाद में, बी बाद में, यहाँ पर बी पहले तो यहाँ पे बी पहले आ जाएगा, प्लस टू इंटू यहाँ पे देखो बी बाद में तो यहाँ पे बी आया, मेरे पास क्या ए है तो ए, ठीक है। अब समीकरण एक व दो में आपको देख लेना है, उसको चाहो तो देख लो आप लोग, ठीक है। यहाँ पे देखो, यहाँ पे दो का गुणा हुआ है बी में, यहाँ पे दो का गुणा हुआ है ए में, तो बराबर मान नहीं है, तो क्या लिखना है, समीकरण एक व दो से ए स्टार वी बराबर नहीं है वी स्टार ए के, और यहाँ पे लिख लो जहाँ ए और बी ये अभी अब किसमें बिलोंग करेंगे, कहाँ गया, समुच्चय आर में, ठीक है। यहाँ पर बिलोंग्स टू आता है हमेशा, नॉट बिलोंग्स टू नहीं आएगा, यहाँ पर आपको चेक करना होता है, ठीक है। अतः करके लिख दो, अतः स्टार कामा समुच्चय आर में एक, यहाँ पे लिख देते हैं क्रम विनिमय नहीं है, क्रम विनिमय नहीं है। नोट करो इतना, ये तो कंप्लीट हो गया। अब अगले प्रश्न की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, थोड़ा रैपिड फायर ले लेते हैं इसको, ये लो। अब अगला नंबर डाल लो, अगला नंबर कौन सा है, ये है, ये घा, तो यहाँ पे डाल देते हैं। यहाँ पर क्या बताया गया है, फलन दिया गया है, यक्स के सापेक्ष अवकल गुणांक ज्ञात कीजिए, मतलब अवकलन आपको करना है फलन का, तो बाई के बराबर आपको मान लेना है। मान आप बाई बराबर क्या है यहाँ पे थ्री रूट एक्स, फिर क्या है प्लस का पाँच लॉग एक्स माइनस का ग्यारह लॉग एक्स बेस ए, दो लॉग के पद हैं एक रूट का है, थ्री रूट एक्स प्लस का फाइव लॉग एक्स माइनस का ग्यारह लॉग एक्स बेस ए, कर दो यहाँ पे एक्स के सापेक्ष अवकलन, तो एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, इस हिंदी का मतलब जानते हो, बराबर के मेरी तरफ डी अपॉन डी एक्स रखना है, बराबर के उस तरफ डी अपॉन डी एक्स रखना है, ठीक है। पाँच लॉग एक्स, यहाँ पे कुछ नहीं है तो बेस ई है, वहाँ पे लिखा है, आप लोग ना लिखो, बेस ई लिखो या ना लिखो, लेकिन बेस ए आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, इसका अवकलन क्या हो जाएगा, D Y upon D X, यहाँ पे आ जाओ, हर एक पद को डी अपॉन डी एक्स दे दो, हर एक पद को पाँच, फिर d upon d x log x ग्यारह d upon d x log x base a. चलो यहाँ पे बताओ रूट एक्स का अपकलन बताओ क्या होता है। रूट एक्स का अपकलन होता है one upon two root x, ये होता है, समझ गए हो। रूट एक्स का अपकलन ये डायरेक्ट हमने एक्स की घात एन लगा दिया, आप भी लगा सकते हो। कैसे, एक बटा दो आगे, एक बटा दो आ गया, एक घात घटाओगे ना तो घात कितनी मिलेगी, माइनस एक बटा दो। घात धनात्मक बना लो, नीचे एक्स की घात एक बटा दो धनात्मक आ जाएगी। अब घात एक बटा दो किसकी होती है, रूट की, ठीक है, लिख दिया। यहाँ पे आ जाओ, पाँच लॉग एक्स का अपकलन बेस ई है, कुछ नहीं लिखा है, बेस ई लिख लो, यहाँ पे है तो बेस ई पे वन अपान एक्स होता है। अब बेस ए पे देख लो, बेस ए पे वन अपान एक्स तो होता है, लेकिन लॉग ई बेस ए, इतना ध्यान रखना। यहाँ पे वन अपान एक्स है, यहाँ पर भी वन अपान एक्स है, लेकिन बेस ए पे इतना आपको लिखना पड़ेगा। तीन बटे दो रूट एक्स प्लस का पाँच बटे एक्स, यहाँ पे माइनस का ग्यारह बटे एक्स लॉग ई बेस ए, ठीक है, नोट कर लो, ये कंप्लीट हो गया। अगले प्रश्न की है बारी भाई, नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। देख लो अगला प्रश्न किस पार्ट से लिया गया है, इसको हम रफ कर देते हैं। नंबर चेंज कर लो पहले, क्या है अड़ा, चलो भाई यहाँ पे अड़ा डाल देते हैं। यहाँ पर क्या बताया गया है, अनिश्चित समाकलन का मान ज्ञात कीजिए। तो मेरे प्यारे बच्चों तीन मेथड से आपको बताएंगे। यहाँ पे मेथड फर्स्ट डाल लो, क्या डाल लो, मेथड फर्स्ट, आई बराबर लिख लो, क्या है वन अपान वन प्लस का कॉस एक्स डी एक्स। एक कैलकुलेशन आपको बताई थी पिछली कई क्लास में, हम बता चुके हैं हंड्रेड परसेंट कैलकुलेशन। देखो वन प्लस का cos two theta, one minus का कॉस टू थीटा, अगर आपको प्लस दिख जाए, ठीक है, यहाँ पे क्या होता है वन को कैंसिल करना पड़ता है, जो कैलकुलेशन हम बता रहे हैं वन को कैंसिल करने के लिए। अगर आपको प्लस दिख जाए तो कॉस टू थीटा का फार्मूला आपको कॉस में लगाना है, वन से वन कट जाएगा। अगर आपको माइनस दिख जाए तो कॉस टू थीटा का फार्मूला साइन में लगाना है, वन माइनस का two sine square theta, one से वन कट गया। तो देखो यहाँ पे प्लस है तो ये यूज कर लो, मतलब पहला मेथड इसके लिए वन अपान वन प्लस का two cos square x upon two minus one और यहाँ पे डी एक्स। मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे एक्स था, यहाँ पे क्या लिखा है एक्स अपान टू, क्यों यहाँ पे टू थीटा है तो थीटा में चेंज होगा, मतलब थीटा मतलब कोण का आधा होता है। यहाँ पे क्या है टू थीटा है, यहाँ पे क्या है थीटा, मतलब कोण का आधा, टू थीटा का आधा थीटा, एक्स का आधा एक्स अपान टू। लल्ला नहीं हो सीख लो।
अब देखो यहाँ पे, अब वैसे भी आपको पता है कि समाकलन अंश का होता है, हर का नहीं होता है। होता है हर का, फार्मूलों के रिलेटिव अगर फल, फलन मिल जाए तो यहाँ पे ऐसा कोई फलन है दिख रहा है भाई, ये फलन जो है ये फार्मूलो फार्मूले के रिलेटिव है नहीं है, तो समाकलन फिर किसका होगा, अंश का होगा। तो भाई अंश में इसे लेके चलो, एक बटा दो आगे कर लो, इसका व्युत्क्रम क्या होगा, सेक स्क्वायर होगा ना भाई, कॉस का व्युत्क्रम सेक होता है, ठीक है। आई बराबर एक बटा दो सेक स्क्वायर का समाकलन टेन होता है, टेन। अब यहाँ पे चर चेंज है, अवकलन करना है, याद रखना अवकलन जब होता है तो अचर ही निकलता है, रैखिक का अवकलन करना पड़ता है, ठीक है। तो आई बराबर एक बटा दो, ऊपर है टेन एक्स अपॉन टू, ठीक है, यहाँ पे ब्रैकेट ले लेते हैं, और नीचे कितना आएगा एक बटा दो प्लस सी। देखो नीचे और सबसे नीचे कट जाता है, एक रूल सीख लो, नीचे और सबसे नीचे कट जाता है, या फिर इसको ऊपर लेके जाओ फिर काटो फिर भी कटेगा। तो आंसर शीट आई है tan x upon two plus c, ये आंसर शीट आई है, नोट कर लो इसे। अब यहाँ पे सेकंड मेथड डालेंगे, सेकंड मेथड डालेंगे। देखो यहाँ पर बताया गया है अनिश्चित समाकलन, जैसे मेथड तो हम आपको बताएंगे, आंसर शीट अगर अलग अलग आएगी कोई बात नहीं है, पूरे ही नंबर मिलेंगे, एक नंबर नहीं कटेगा। नाम क्या है, अनिश्चित समाकलन। नाम जब अनिश्चित है तो आंसर शीट भी अलग अलग ही आएगी अगर मेथड यूज कर रहे हो। जैसे निश्चित समाकलन की बात करते हैं उसमें लिमिट होती है, जैसे जीरो से पाई बाई टू, जीरो से वन, तो निश्चित, निश्चित का मतलब है, है ये निश्चित, तो निश्चित समाकलन की आंसर शीट निश्चित होती है, मैच हो जाती है चाहे जितने मेथड यूज कर लो। लेकिन अनिश्चित समाकलन में क्या होता है, अलग अलग मेथड यूज करोगे अलग अलग आंसर शीट आती है, कुछ की सेम आती है। देखो हम आपको बताते हैं, मेथड आपने दो डाल लिया होगा, अगर यही आंसर शीट आ जाए तो ठीक है, नेक्स्ट जो भी मेथड है, अगर इसके अलावा आ जाए वो भी ठीक है, एक नंबर नहीं कटेगा, पूरे ही नंबर मिलेंगे, ठीक है, नंबर पूरे ही मिलेंगे। आई बराबर लिख लो वन अपॉन वन प्लस का कॉस एक्स और यहाँ पे डी एक्स, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, परिमेयकरण करेंगे, तो देख लो यहाँ पे लिख देते हैं परिमेयकरण। ये परिमेयकरण जो होता है एक इंग्लिश में बोलते हैं, देख लो रेशनलाइज, क्या बोलते हैं, रेशनलाइज बोलते हैं। जैसे बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर जैसे अभी समझ में नहीं आ रहा है, हम लिख रहे हैं फिर आपको समझ में आएगा। जैसे प्लस है तो माइनस का ऊपर नीचे आपको गुणा करना है, ये हम उतनी देर से आपको बता रहे हैं। यहाँ पे dx, तो परिमेयकरण नहीं जानते हो, ये तो जानते हो, संयुग्मी गुणा। मेरे प्यारे बच्चों संयुग्मी गुणा तब होता है जैसे आई हो, आई वाला व्यंजक अगर है तो बोलेंगे संयुग्मी गुणा, इतना ध्यान रखना, ऊपर नीचे अपोजिट चिन्ह से गुणा करते हैं। मतलब यहाँ पर जो किया है इसको बोलेंगे संयुग्मी गुणा, यहाँ पर जो किया है इसको बोलेंगे परिमेयकरण। आई वाला व्यंजक है तो संयुग्मी गुणा बोलते हैं, अगर आई नहीं है तो परिमेयकरण बोलते हैं, रेशनलाइज इंग्लिश में बोलते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो आई बराबर अंश में मिला वन माइनस कॉस एक्स, नीचे a plus b a minus b, one का स्क्वायर वन माइनस का कॉस स्क्वायर एक्स। यहाँ पर हमने एक फार्मूला लगा लिया है, a plus b into a minus b होता है बराबर a square minus b square. ठीक है, अब मेरे प्यारे बच्चों हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, मतलब ये हल क्यों कर रहे हैं, कुछ तो रीजन होगा। रीजन यही है कि समाकलन अंश का होता है, इसे अंश में लेके जाएंगे, ये रीजन है, नीचे वाले को अंश में लेके जाएंगे तो यहाँ पे वन का स्क्वायर वन होगा, तो one minus cos square x क्या होता है, साइन स्क्वायर एक्स। भाई one minus cos square x बराबर क्या होता है, साइन स्क्वायर एक्स, इतना तो जानते हो, लल्ला नहीं हो। ठीक है, अब लघुत्तम वापस करेंगे, बन के बटे करेंगे क्योंकि हमें अंश में इसे लेके चलना है। कॉस के बटे लिख दो ये साइन स्क्वायर एक्स और यहाँ पे डी एक्स, इतना नोट करो। अब इसका व्युत्क्रम करेंगे, आगे बढ़ते हैं। चलो भाई व्युत्क्रम देख लो, आई बराबर, तो यहाँ पर देखो अपान में है इसका व्युत्क्रम कॉसिक स्क्वायर एक्स, यहाँ पर कितने साइन है, दो हैं, ऊपर कॉस एक है, एक साइन इसे दे दो तो बन गया कॉट एक्स। ठीक है, एक साइन बचा उसका व्युत्क्रम क्या लिख दो, कॉसिक एक्स, आगे लिख दो, बीच में क्या है, माइनस है। ठीक है, दो पद बन गए। अब समाकलन कर लो, तो आई बराबर कॉसिक स्क्वायर एक्स का क्या होता है, माइनस का कॉट एक्स होता है, cosec x into cot x का होता है minus cosec x minus cosec x plus c. भाई थोड़ा सा सरल कर लेते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं। माइनस माइनस प्लस, प्लस का पद पहले लिख दो और माइनस का पद बाद में लिख दो। ये हो गया मेथड सेकंड से। अब मेथड तीसरा बताएंगे। देखो आंसर शीट अलग है लेकिन पूरे ही नंबर मिलेंगे, एक नंबर नहीं कटेगा। अब मेथड तीन की बात करेंगे।
इतने मेथड कोई अगर बता दे पूरे यूट्यूब पे चैलेंज है, कोई मेथड नहीं बताता है। वो पचास रुपए के जो टीचर होते हैं वो तो कभी नहीं बता पाएंगे। वो कहते हैं आइए हमने रटा है आप भी रटिए। रटने का हिसाब नहीं है, आपको समझना है। गणित में अगर चाहिए सौ में से सौ, तो भाई जितना हम बता दें उतना काम कर लो, आ जाएंगे सौ में सौ। अब मेथड टू, हमने पिछली कई क्लास में आपको बताया था, हम ढिंका चिका नहीं करवाते हैं। बहुत से टीचर करवाते हैं ढिंका चिका, आए बातें की आध घंटा पढ़ाया बहुत कम। हम कभी भी बातें नहीं करते हैं, हम केवल पढ़ाते हैं। हम आपसे बातें करें तो बताओ पढ़ाएगा कौन? बताओ आप ही बताओ, अगर हम आपसे बातें करें पढ़ाएगा कौन? कोई दूसरा पढ़ा देगा आके? नहीं ना। इसीलिए आपको यहाँ पे मेथड तीन देखना है। बातों से कुछ नहीं होता है, बातों से कुछ नहीं होता है, कभी भी टॉपर नहीं बन पाओगे बातें अगर करोगे। बातें क्या हैं, खा लेती हैं, मतलब दिमाग को खा जाएंगे। आपका दिमाग है, पढ़ोगे तो बुद्धि इंक्रीज होगी, बातें करोगे तो दिमाग बातें खा लेती हैं। अब आई बराबर आपको लिख लेना है, क्या है मेरे पास, वन अपान वन प्लस का कॉस एक्स इतना है, ठीक है। अब एक फार्मूला आपने पढ़ा होगा, देखो कॉस टू थीटा बराबर होता है वन माइनस का टेन स्क्वायर थीटा अपान में वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा। ये फार्मूला हम यूज करेंगे, कोण का आधा होता है, ठीक है। आई बराबर यहाँ पर लगाओ फार्मूला, यहाँ पर तो वन माइनस का tan square x upon two upon में वन प्लस का tan square x upon two. समझ में आ रहा होगा हमने क्या बताया है, कोण का आधा होता है, टू थीटा है तो यहाँ पे थीटा थीटा, मेरे पास एक्स है तो x upon two x upon two. इसके बाद आपको लघुत्तम लेना है, तो आई बराबर कितना लघुत्तम मिला, वन प्लस का tan square x upon two, इसका इसमें इंटू करो तो वन प्लस का tan square x upon two, ठीक है। और ये तो ऐसे ही लिख लो, वन माइनस का tan square x upon two, ठीक है। और यहाँ पे डी एक्स, इसे ऊपर लेके जाएंगे, इसे क्या करेंगे, ऊपर लेके जाएंगे, ये माइनस का ये प्लस का कैंसिल हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नोट करते रहा करो, ठीक है। तो ये ऊपर लेके जाएंगे, वन प्लस का tan square x upon two, नीचे कितना मिला, एक प्लस एक दो मिला डी एक्स। तो हमने क्या किया, एक बटा दो आगे लिखा, वन प्लस टेन स्क्वायर क्या होता है, सेक स्क्वायर लिख देते हैं, फार्मूला है ये।
सेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है one plus tan square theta, ये फार्मूला होता है। तो हमको one plus tan square theta के स्थान पे रखना पड़ा सेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। नोट कर लो इतना, इसको हम रफ कर देते हैं। अब मेरे प्यारे बच्चों सेक स्क्वायर का क्या होता है, टेन होता है। अब यहाँ पे चर चेंज है, अपान में अवकलन करेंगे और प्लस का सी, समाकलन हो जाए, सी को जोड़ा जाता है। तो आई बराबर आपको एक बटा दो लिख देना है और यहाँ पर टेन एक्स अपान टू, यहाँ पे क्या निकलेगा वन अपान टू, नीचे एक्स अपान टू का अवकलन वन अपान टू, नीचे और सबसे नीचे कट जाता है, या फिर इसको इसको ऊपर लेके जाता है काट दो, ठीक है। तो नीचे और सबसे नीचे कट जाता है, tan x upon two answer sheet आ गए। प्रश्न नंबर दो भी कंप्लीट हो गया। अब प्रश्न नंबर तीन की है बारी, नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, जल्दी नोट करो इसे। अब आपको प्रश्न तीसरे का का देख लेना है। यहाँ पर बताया गया है अवकल समीकरण इतने की कोटि तथा घात ज्ञात कीजिए। बताएंगे कोटि तथा घात, यहाँ पे लिख लो प्रश्न तीसरे का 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 हल, आपको ये लिख लेना है। ये आपका समीकरण दिया गया है, पहले यही लिख लो। अवकल समीकरण पहला पद बताया है d two y upon d x square whole घात है तीन बटे दो बराबर में x plus d y upon d x की होल घात एक बटा दो। मेरे प्यारे बच्चों इस अवकल समीकरण की आप कोटि तो बता सकते हो लेकिन घात नहीं बता सकते हो। मेरे प्यारे बच्चों क्यों घात नहीं बता सकते हो? क्योंकि ये अवकल समीकरण बहुपद समीकरण नहीं है। अब ये अवकल समीकरण बहुपद समीकरण नहीं है, क्यों नहीं है? आपको यहाँ पे कितनी घात दिख रही है तीन बटे दो, यहाँ पर घात कितनी दिख रही है एक बटा दो। मेरे प्यारे बच्चों आपको घात भिन्नात्मक दिख जाए या माइनस की दिख जाए तो अवकल समीकरण बहुपद समीकरण नहीं होगा। पहले आपको ये अवकल समीकरण को बहुपद समीकरण में चेंज करना है, उसके बाद आप घात बता सकते हो। अब ये अवकल समीकरण जो है बहुपद समीकरण कैसे बनेगा आपको बताते हैं। यहाँ पर एक बटा दो आपको घात दिख रही है, ये घात हम इसको दे देंगे, तो जब ये घात इसको दे देंगे तो मेरे प्यारे बच्चों घात का व्युत्क्रम होता है, तो जब यहाँ पर घात आएगी होल तो दो बटे एक आएगी, ठीक है। तो बताते हैं, देखो यहाँ पे d two y upon d x square, यहाँ पर तीन बटे दो घात है, फिर इसकी होल घात कितनी हो जाएगी दो बटे एक। तो मेरे प्यारे बच्चों आपको दो लिख लेना है, नीचे एक ना लिखो, अंतर नहीं पड़ेगा। बराबर में क्या है x plus d y upon d x, इतना आपने कर लिया। अब यहाँ पे देखो घात की घात में गुणा होता है, आपको पता है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे घात की घात में गुणा करेंगे। तो देखो यहाँ पे d two y upon d x square, तीन बटे दो में दो का हमने गुणा कर दिया। अब बराबर में क्या है, x plus d y upon d x, ठीक है। अब ऊपर दो नीचे दो कट गया। अब यहाँ पर घात कितनी मिली देख लो, d two y upon d x square, यहाँ पे मिल गई घात तीन, और बराबर में जो है पक्षांतर करके इस तरफ लिखेंगे तो ये प्लस का है ये माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का है माइनस का हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, ये जो अवकल समीकरण है ये बहुपद समीकरण है। अब आपको घात बता देनी है, पहले आपको यहाँ पे कोटि बताना है, फिर उसके बाद घात बताना है, ठीक है। आपको लिख लेना है, यहाँ पे रफ कर देते हैं। आपको क्या लिखना है, यह अवकल समीकरण एक बहुपद समीकरण है, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं, यह अवकल समीकरण एक बहुपद समीकरण है, ठीक है। अब आपको कोटि बताना है और घात बताना है। कोटि कैसे पता चलेगी आपको पता है, आपको देखना है अधिकतम अवकलन कितनी बार हुआ है। यहाँ पर एक बार हुआ है, यहाँ पर देखो अंदर देखो घात के, तो d two y upon d x square दो बार हुआ है अधिकतम अवकलन। तो हम क्या करते हैं, ज़्यादा बार देखते हैं वही कोटि है, तो यहाँ पर कोटि आपको दो लिख देना है। अब घात जो है कोटि पर डिपेंड होती है, जिसकी आपने कोटि बताई है उसी की आपको होल घात देख लेना है। तो आपने कोटि इस अवकल संकारक की बताई है, तो इसी की होल घात देख लो कितनी है, तीन है, तो आपको तीन लिख देना है। तीसरे का का कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब इसको रफ करते हैं। अब आपको अगला प्रश्न देख लेना है, क्या दिया है और क्या हमसे मांगा गया है। अब आपको अगला नंबर यहाँ पे डाल लेना है, कौन सा है, खा। यहाँ पर क्या बताया गया है, सदिशों, पहला सदिश और दूसरा सदिश के बीच का कोण ज्ञात कीजिए। मेरे प्यारे बच्चों, ये प्रश्न किस पार्ट से लिया गया है, पार्ट दस से लिया गया, सदिश बीजगणित से। मेरे प्यारे बच्चों, फार्मूला कौन सा इसमें लगेगा, दो फार्मूले होते हैं बीच का कोण निकालने के लिए। देखो यहाँ पे हम लिख देते हैं, फिर हम आपको बताएंगे कौन सा फार्मूला लगेगा। कॉस थीटा बराबर होता है vector A dot vector B upon vector A का मापांक वेक्टर बी, बी का मापांक। दूसरा जो फार्मूला है साइन थीटा बराबर vector A cross vector B का मापांक अपान में वेक्टर ए का मापांक वेक्टर बी का मापांक। मेरे प्यारे बच्चों, इस प्रश्न में ये फार्मूला लगेगा, और ये फार्मूला क्यों नहीं लगेगा इसकी पहचान हम आपको बता देते हैं। जब प्रश्न में, जब प्रश्न में साइन या ए क्रॉस बी दिया गया हो, दिया गया हो। तो मेरे प्यारे बच्चों इसकी तो पहचान है, साइन थीटा बराबर vector A cross vector B का मापांक अपान में वेक्टर ए का मापांक वेक्टर बी का मापांक। यही पहचान है जब प्रश्न में साइन या ए क्रॉस बी दिया गया हो तब ये फार्मूला लगता है। अगर ऐसा नहीं है प्रश्न में तब आपको ये वाला फार्मूला लगाना है। ठीक है, पता चल गया। अब इसको हम रफ कर देते हैं, लगवाते हैं इसको, आपको लिख लेना है यहाँ पर पहला सदिश और दूसरा सदिश। मेरे प्यारे बच्चों इस सदिश का नाम नहीं दिया गया, ना ही इसका दिया गया ना ही इसका। जब प्रश्न में सदिश का नाम ना दिया जाए तब आपको मान लेना है। देखो यहाँ पर हम बताते हैं, पहला सदिश वेक्टर ए मानना है और दूसरा सदिश वेक्टर बी मानना है। कैसे लिखना है, दिक अनुपात से लिखना है, जल्दी लिख जाता है। तो 213 से आपको लिख लेना है पहला सदिश 213, ठीक है, एक बार देखना है, बार बार नहीं देखना है। अब दूसरा सदिश देख लो, यहाँ पे 321 से लिख लेना है दूसरा सदिश, ठीक है, एक बार देखना है, बार बार नहीं देखना है। अब हम यहाँ पे फार्मूला लगाते हैं, कॉस थीटा बराबर vector A dot vector B upon vector A का मापांक वेक्टर बी का मापांक, ठीक है, बराबर आपको लिख लेना है कॉस थीटा बराबर वेक्टर ए का सदिश और वेक्टर बी का सदिश आपको रख लेना है। यहाँ पे देखो 213 से आपको सदिश लिख लेना है। अब वेक्टर बी का सदिश यहाँ पे रखो, 321 से आपको सदिश लिख लेना है, ठीक है। पहले रूट में आपको इसका मापांक निकालना है, दूसरे रूट में इसका मापांक निकालना है, क्योंकि मापांक रूट से निकाला जाता है, ठीक है। दो का स्क्वायर चार, फिर प्लस यहाँ पे वन मिलेगा ना गुणांक, वन का स्क्वायर वन, फिर प्लस तीन का स्क्वायर नौ, यहाँ पे आ जाओ, तीन का स्क्वायर नौ प्लस माइनस दो का स्क्वायर चार, यहाँ पे आ जाओ, वन का स्क्वायर वन, ठीक है। तो कॉस थीटा बराबर, अब मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको अदिश गुणन कर लेना है, दो का तीन में गुणा करेंगे छः मिलेगा, वन यहाँ पे माइनस दो यहाँ पर, तो माइनस दो मिलेगा, तीसरा पद क्या देगा, प्लस का तीन देगा। अपान में देख लो यहाँ पे नौ और एक दस और चार चौदह मिल जाएगा, यहाँ पे देखो नौ और एक दस और चार चौदह मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखो तीन है प्लस का छः है प्लस का, तो जोड़ लेंगे और दो घटा लेंगे, ठीक है। इतना हम रफ करेंगे और इसको आगे बढ़ाएंगे, थोड़ा रेबिट फायर ले लेते हैं इसको।
अब आपको यहाँ से लिख लेना है कॉस थीटा बराबर नौ में से घटाएंगे दो तो सात मिलेगा, अपान में रूट कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। तो कॉस थीटा बराबर एक बटा दो। अब आपको कॉस की टेबल में देख लेना है कितने का मान होता है एक बटा दो। कॉस साठ अंश का मान होता है एक बटा दो, ठीक है। तो कॉस थीटा बराबर आपको यहाँ पे कॉस साठ अंश लिख लेना है, चाहे आप डिग्री में रखो कोण, चाहे रेडियन में रखो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं आएगी, एक भी नंबर नहीं कटेगा। अब कॉस से कॉस हटा दो, थीटा बराबर साठ अंश लिख लो, या फिर पाई बाई थ्री, चाहे डिग्री में आंसर शीट निकालो चाहे रेडियन में निकालो, एक भी नंबर नहीं कटेगा, ये मेरा आपसे वादा है। चलो इसको हम रफ कर देते हैं। अब आपको अगला प्रश्न देख लेना है, नंबर यहाँ पे डाल देते हैं, ये गा हो गया, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, ये हो गया, ये हो गया, ये वाला देख लेना है। यहाँ पर बताया गया है, ये सदिश दिया गया है कि दिशा में एकांक सदिश ज्ञात कीजिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, एकांक सदिश का फार्मूला तो आपको पता ही है क्या होता है, यहाँ पे बता देते हैं। एन कैप बराबर वेक्टर ए अपॉन वेक्टर ए का मापांक। पहले बताइए ये प्रश्न किस पार्ट से लिया गया, पार्ट दस से ही लिया गया है, सदिश बीजगणित से, ठीक है। चलो सबसे पहले आपको क्या करना है, इस सदिश का नाम नहीं दिया गया है, आपको मान लेना है। तो यहाँ पर हम वेक्टर ए के बराबर इसको मान लेते हैं। दिक अनुपात से लिखना है, जल्दी लिख जाता है। एक सौ तेईस से लिखना है आपको मेरे प्यारे बच्चों, एक सौ तेईस से आपको लिखना है, एक बार देखना है, बार बार नहीं देखना है, ठीक है। फार्मूला तो आपको पता ही है, लेकिन यहाँ पर क्या लिखा, एकांक सदिश, इसको भी लिख लो, एकांक सदिश, यही ज्ञात करना है, ठीक है। होता है एन कैप बराबर vector A upon vector A का मापांक। चलो यहाँ पर आपको सदिश लिख लेना है एक सौ तेईस, ठीक है। मापांक आपको निकालना है, रूट में गुणांकों का वर्ग करके लिखना है। आई कैप का गुणांक वन, तो वन का स्क्वायर वन मिलेगा, फिर प्लस जे कैप का गुणांक कितना है, माइनस दो, माइनस दो का स्क्वायर चार मिलेगा, फिर प्लस के कैप का गुणांक कितना है, तीन है, तीन का स्क्वायर नौ मिलेगा। चलो आगे लिखते हैं मेरे प्यारे बच्चों, रूट में कितना मिलेगा, नौ और एक दस, चार चौदह, ठीक है। आई कैप माइनस का टू जे कैप प्लस का थ्री के कैप अपान में, ठीक है, इतना। अगर हम चौदह को रूट से बाहर निकालेंगे निकलेगा मेरे प्यारे बच्चों, जोड़ा नहीं बनाए नहीं निकलेगा।
अब आपको करना क्या है, रूट जो चौदह है ना, इसके बटे लिखना है, इसके बटे और इसके बटे, क्योंकि जब आपको सदिश बताना है तब आपको फुटकर पदों में आंसर शीट छोड़ना है। तीन पद हो चाहे दो पद हो, अलग अलग आपको लिखना है, इतना ध्यान रखना है। तो एन कैप बराबर one upon root fourteen i cap minus का two upon root fourteen j cap plus का three upon root fourteen k cap. इतना ध्यान रखना है, सदिश आपको बताना है तो आपको अलग अलग पद दिखाना है। चलो ये हो गया, इसको हम रफ करते हैं। अब अगले प्रश्न की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी, इसको हम रफ कर देते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं। अब आपको अगला नंबर यहाँ पे डाल लेना है, कौन सा है, घा। ये हो चुका है, आपको इसको देखना है। यहाँ पर बताया गया है एक बहुविकल्पीय परीक्षा के पांच प्रश्न हैं, इसका मतलब है पांच प्रश्न बहुविकल्पीय के हैं। आगे बताया गया है जिनमें प्रत्येक के तीन संभावित उत्तर हैं, इसका मतलब है हर एक प्रश्न के तीन संभावित उत्तर हैं। आगे बताया गया है इसकी क्या प्रायिकता है कि एक विद्यार्थी केवल अनुमान लगाकर चार प्रश्नों के सही उत्तर दे देगा। मेरे प्यारे बच्चों ये प्रश्न पाठ तेरह से लिया गया है, प्रायिकता से। बताएंगे रूल, किस रूल से ये लगेगा। देख लो यहाँ पे द्विपद वंटन फार्मूला आपको याद होगा, पी एक्स बराबर R N C R Q की घात एन माइनस आर पी की घात आर, जहां पी प्लस क्यू बराबर वन होता है। इस फार्मूले का आपको यूज करना है, लेकिन इस फार्मूले में किसके किसके मान की जरूरत है, देख लो यहाँ पे एन पी क्यू और आर। मेरे प्यारे बच्चों एन पी क्यू आर चार मान की जरूरत है। एन कैसे पता चलेगा प्रश्न से। मेरे प्यारे बच्चों आपने पासा सिक्का वाले प्रश्न देखे होंगे और हल भी क्या होगा, जैसे पासा नौ बार उछाला जाए तो एन बराबर नौ, या पासा दस बार उछाला जाए तो एन बराबर दस। ऐसे सिक्के के लिए सिक्का चाहे बीस बार उछाला जाए तो एन बराबर बीस। ऐसे यहाँ पे देखना है। यहाँ पर बताया गया है पांच प्रश्न हैं, एक बहुविकल्पीय परीक्षा के पांच प्रश्न हैं, तो सबसे पहले आपको एन बराबर पांच लिख देना है, ठीक है, एन पता हो गया। अब आपको पी पता करना है प्रश्न से। पी मतलब प्रायिकता, ठीक है, और सफलता की प्रायिकता, जिसके लिए बोल दे प्रायिकता, उसी से आपको निकालना है। तो यहां पर हम P बराबर लिखेंगे, देखो कैसे। यहां पर क्या बताया गया है, जिनमें प्रत्येक के तीन संभावित उत्तर हैं।
तीन संभावित उत्तर हैं। मेरे प्यारे बच्चों, आपको एक के लिए काम करना है। जैसे यहाँ पे टोटल प्रश्न कितने हैं? पांच, लेकिन एक प्रश्न में आपको तीन संभावित उत्तर देने की प्रायिकता निकालनी है। जैसे पासा सिक्का वाला हमने जब प्रश्न हल करवाया था द्विपद बंटन से, हमने आपको बताया चाहे पासा सिक्का पचास बार उछाला जाए, लेकिन आपको एक के लिए काम करना होगा, इतना ध्यान रखना है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? एक प्रश्न, ठीक है। अब यहाँ पर जो लिखा वही लिख लो, एक प्रश्न के तीन संभावित उत्तर देने की प्रायिकता। मेरे प्यारे बच्चों, आपको एक के लिए काम करना है। टोटल पांच प्रश्न थे, आपने एक प्रश्न के लिए लिखा है। यहाँ पे आपके पास संभावित उत्तर देने की प्रायिकता तीन है, तो फार्मूला यही लगेगा, P बराबर N E upon N S. N S क्या होता है? कुल परिस्थितियों की संख्या। तो तीन संभावित उत्तर हैं, ठीक है, जिनमें से आप एक बताओगे करेक्ट, बताओगे ना, तो यहां पर एक लिख देना है। P पता चल गया, अब आपको Q निकालना है। Q कैसे निकलेगा आपको पता है, जब हम इसको लेंगे तो Q पता चल जाएगा, लेकिन यहां पर आपको सफलता लिख देना है। P जो है सफलता की प्रायिकता होती है। अब Q वन माइनस का P, ठीक है, इसको हम रफ कर देते हैं, इसको भी रफ कर देते हैं। अब निकालेंगे तो वन माइनस पी का मान एक बटा तीन, हल करो दो बटे तीन। अब आपको आर निकालना है, क्या निकालना? आर। तो पहले आपको समझ लेना है, आर और पी में थोड़ा कॉमन है। पी होता है सफलता की प्रायिकता और आर जो है कितनी बार सफलता मिली है, किस पर कितनी बार सफलता मिली है। आर को क्या बोलेंगे? किस पर कितनी बार सफलता मिली है, और पी को क्या बोलेंगे? सफलता की प्रायिकता। तो यहां पर सफलता कहता है चार प्रश्नों के सही उत्तर दे देगा, चार प्रश्नों पर आपको सफलता मिलेगी। तो आर बराबर चार आपको लिख देना है। समझ में आ गया ना? आर बराबर क्या लिखना? चार। अब फार्मूला लगाना है द्विपद वंटन का।
होता है फार्मूला पी एक्स बराबर आर होता है, आर का मान चार है, एन सी आर होता है, एन है पाँच और सी है चार। क्यू की घात कैसे पता चलती है, पाँच में चार को घटाएंगे एक, पी की घात यहाँ से लिखना है। अब आपको पी और क्यू के मान यहाँ पे रखना है और इसकी डायरेक्ट आंसर शीट बताना है। इसको बोलते हैं फाइव सी फोर को क्या बोलते हैं, द्विपद गुणक बोलते हैं, द्विपद गुणांक बोलते हैं। अब देखो यहाँ पे जैसे आपने पढ़ा होगा N C one N C N minus one होता है बराबर एन। जैसे एन सी आर का फार्मूला आपको लगाना है, लेकिन वो फार्मूला तभी लगता है जब डायरेक्ट मान ना पता हो। तो यहाँ पे पता है ना पाँच से एक कम, तो यहाँ पे देखो एन से एक कम, तो डायरेक्ट आंसर शीट क्या आती है एन, ऊपर एन है एन लिख दो। मेरे पास क्या है पाँच है पाँच। अब क्यू का मान देख लो, यहाँ पे देखो दो बटे तीन, ठीक है, क्यू का मान दो बटे तीन, पी का मान एक बटा तीन होल घात चार, ठीक है। हल करो, हल करेंगे तो यहाँ पे देख लो पाँच दूनी दस बटे तीन की घात चार इक्यासी देगा और बाहर तीन है, तीन का गुणा कर दो दो सौ तैतालीस। ये आंसर शीट किस में बिलोंग करेगी, इसमें बिलोंग करेगी। हर एक प्रश्न की आंसर शीट, प्रायिकता का कोई सा प्रश्न हो, आंसर शीट इसमें ही लाई करेगी, करेगी तो करेक्ट है, तो दस बटे दो सौ तैतालीस इसमें लाई करेगी। आपको नोट कर लेना है। प्रश्न जो है तीन कंप्लीट हो गया। अब प्रश्न चार को हल करवाते हैं, इस, इसको जल्दी नोट कर लो। अब आपको प्रश्न चौथे का का देख लेना है। यहाँ पर बताया गया है यदि y बराबर इतना हो तो सिद्ध कीजिए इतना बराबर उतना। ठीक है, पहले आपको फोर जी ट्रिक से आंसर शीट निकलवाते हैं, उसके बाद बेसिक से हल करवा देंगे। तो देख लो फोर जी ट्रिक, अगर आपको मिल जाए रूट में एफ एक्स फिर प्लस, फिर आपको रूट में एफ एक्स मिल जाए फिर प्लस, फिर आपको रूट में एफ एक्स मिल जाए और कहाँ तक, अनंत पदों तक, तब आपको करना क्या है, यहाँ पे देखो d y upon d x बराबर f dash x upon two y minus one. इसको आप ध्यान रखना, यही है फोर जी ट्रिक। आपको एफ एक्स का मान कितना मिल जाएगा, आपको दिख रहा होगा साइन एक्स, ठीक है। यहाँ पर क्या है एफ डैश एक्स, आपको अवकलन करना है, साइन का अवकलन कॉस, नीचे सेम टू सेम आपको रखना है। और यहाँ पर आंसर शीट दे दी गई है पहले से। अगर आंसर शीट ना दी होती प्रश्न में तब आपको इतनी निकालना थी, मजा आ गया होगा। ठीक है, ये कहीं ना कहीं नोट कर लेना।
अब हम इसको लगवाते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं। आपको यहाँ पे लिख लेना है प्रश्न चौथे का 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 हल। यहाँ पे क्या दिख रहा है, यदि, यदि का मतलब क्या होता है, दिया है, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं दिया है। क्या दिया है, y बराबर रूट में साइन एक्स फिर प्लस फिर रूट में, ठीक है, साइन एक्स फिर प्लस फिर रूट में साइन एक्स, कहाँ तक बताया है, अनंत पदों तक। अब आपको यहाँ पे सिखाते हैं इसको आगे कैसे हल करोगे। तो देख लो यहाँ पर जैसे हमने साइन एक्स ले लिया रूट में, फिर प्लस फिर रूट में साइन एक्स ले लिया, फिर प्लस फिर रूट में साइन एक्स ले लिया, प्लस डॉट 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 कहाँ तक, अनंत पदों तक। मेरे प्यारे बच्चों अगर इतना हम हटा दें तो श्रेणी में कोई अंतर पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। फिर हम इसको हटा दें, श्रेणी में कोई अंतर पड़ेगा? नहीं पड़ेगा। और एक आपको बचा के रखना है मेरे प्यारे बच्चों, पहला जो है उसको बचा के रखना है, बाकी सबको हटा देना है। और जो हमने हटाया है ना, जो हमने हटाया है ना, आपको क्या कर लेना है, बाई मान लेना है। यहाँ पर क्या है, बाई है तो यहाँ पर बाई रखना है। अगर यहाँ पे एक्स होता तो यहाँ पे एक्स रखते, थीटा होता तो थीटा रखते। समझ में आ गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो हम क्या करेंगे, सबको हटा देंगे, एक बचा लेंगे और बाई लिख देंगे, ठीक है। इतना काम आपको करना है यहाँ पर, जब बेसिक से आपको हल करना है, ठीक है। रूट दिख रहा है, आपको पता है कि रूट जब दिख जाए तब क्या करते हैं, आगे कैलकुलेशन दोनों पक्षों का वर्ग करके आगे कैलकुलेशन को बढ़ाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग करने पर वाई स्क्वायर बराबर साइन एक्स प्लस का वाई, वर्ग से रूट हट जाएगा। अब आपको क्या करना है, अवकलन किसके सापेक्ष करना है, यहाँ पे देखो नीचे देखो डी के पास में चर x है तो x के सापेक्ष आपको अवकलन करना है। यहाँ पे लिखना पड़ेगा x के सापेक्ष अवकलन करने पर, इस हिंदी का मतलब यही है कि बराबर के मेरी तरफ d अपॉन डी एक्स रखना है, बराबर के उस तरफ d अपॉन डी एक्स रखना है।
ठीक है, इसका अवकलन टू वाई वाई का दोबारा d y upon d x बराबर में साइन का क्या होगा कॉस एक्स और वाई का अवकलन d y upon d x. तो d y upon d x के कितने पद दिख रहे हैं, दो पद दिख रहे हैं। क्या करेंगे, उनको पास पास लिखेंगे, कॉमन ले लेंगे d y upon d x, फिर इतना मैच हो जाएगा और बराबर में कॉस एक्स मिल जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं, इतना आप लोग नोट कर लो। चलो इसको इस तरफ लाएंगे तो two y d y upon d x minus d y upon d x बराबर कॉस एक्स। यहाँ से आपको कॉमन निकाल, निकाल लेना है d y upon d x और बराबर में कॉस एक्स लिख देना है। ठीक है, अब देखो आंसर सीट मैच हो गई। ठीक है, नोट कर लो, ये सिद्ध हो गया। अब अगला प्रश्न देख लो, इसको हम रफ कर देते हैं, आपको देख लेना है अगला प्रश्न जो भी है। यहाँ पर देखो ये हो चुका है, ये देखो ये प्रश्न रिपीट हुआ है, कहाँ पे हो चुका है देख लो, 2019 का तीसरा सेट है, सेट कोड है 324 ई के और प्रश्न है पहले का अड़ा, तो इसका गर्दा आप लोग दोबारा उड़ा देना है। अब अगला प्रश्न देख लो, ये भी रिपीट हुआ है, कहाँ पे हो चुका है, 2019 का पहला सेट, सेट कोड है 324 ई आई, प्रश्न है तीसरे का घा, तो कर लेना इसको भी। अगला प्रश्न देखो, बताया गया है अनिश्चित समाकलन का मान ज्ञात कीजिए, इसको लगवाते हैं, ये रिपीट नहीं हुआ है। यहाँ पे हम नंबर चेंज कर लेते हैं, कौन सा है घा। ठीक है, आपको लिख लेना है आई के बराबर वन अपॉन एक्स की घात एक बटा दो प्लस एक्स की घात एक बटा तीन और यहाँ पे डी एक्स। मेरे प्यारे बच्चों, एक्स की घात एक बटा दो और एक्स की घात एक बटा तीन, छोटी घात देखना है, छोटी घात ये है कि ये, ये है, कॉमन ले लो। क्यों? क्योंकि आपको पता है एक रूल, जब आपको अपान में दो या दो से ज़्यादा ब्रैकेट दिख जाते हैं हर में, तो आंशिक भिन्न का यूज करके समाकलन होता है। तो देखो हम गुणनखंड कर रहे हैं इसके, वन अपान एक्स की घात एक बटा तीन हमने कॉमन ले लिया, जबरदस्ती ले लिया। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर घटा दो, ठीक है, और यहाँ पे वन बचेगा। अगर हम इसका इसमें गुणा कर दें, इस इसमें कर दें तो यही मिलेगा। देखो ये प्लस की घात ये माइनस की कट गई, पद मैच हो गया, ये वाला पद मैच हो जाएगा, गुणा कर दो, ठीक है, ऐसे करके आपको लिखना है। अब आंशिक भिन्न का यूज होगा। कैसे, पहले तो ये सरल कर लो, तो i बराबर वन अपॉन एक्स की घात एक बटा तीन, और ये कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन, दो एकम दो, एक बटा छः प्लस का एक, और यहाँ पे डी एक्स। एक ब्रैकेट यहाँ से मिलेगा और एक ब्रैकेट यहाँ से मिलेगा, मतलब अगर चाहो तो एक्स की घात एक बटा तीन है, इसे कैसे लिखो, ऐसे लिख लो, देखो एक ब्रैकेट और दूसरा ब्रैकेट, जब दो या दो से ज़्यादा ब्रैकेट मिल जाते हैं तो आंशिक भिन्न का यूज करके समाकलन होता है। लेकिन आंशिक भिन्न किस पे यूज होती है, देख लो, I L A T E, इस पे यूज होती है, ना इस पे, ना इस पे, ना इस पे, ना इस पे, इस पे यूज होती है बहुपद, बीजीय व्यंजक। तो ये बहुपद अभी नहीं है, बटे में घात है, माइनस की घात और बटे में घात जब होती है तो बहुपद नहीं होता है, धनात्मक ही घात होना चाहिए। तो इसे हम क्या करेंगे, पहले घात धनात्मक बनाएंगे। किससे बनाएंगे, प्रश्नावली सात दशमलव दो आपने कंप्लीट की होगी, प्रतिस्थापन विधि आपने सीखी होगी, फलन को टी मानते हैं, तो यहाँ पर हम टी मानेंगे और घात को धनात्मक बनाएंगे, फिर उसके बाद आंशिक भिन्न यूज करेंगे। तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा आपको प्रतिस्थापन विधि से हमने क्या किया, x बराबर t की घातें कितनी रखना है, यहाँ पे देखो यहाँ पे छः है, तो आपको क्या करना है, छः कर लेना है। क्यों, क्योंकि जब हम रखेंगे ना यहाँ पे t की घात छः, तो घात की घात में गुणा होता है, छः छः कट जाएगा। यहाँ पे रखेंगे तो छः बटे तीन, तीन दूनी छः, ठीक है ना, समझ में आ गया होगा। अब आपको अवकलन करना है, किसके सापेक्ष करोगे बताइए, क्योंकि जब हम t मानते हैं तो x के सापेक्ष कि t के सापेक्ष। <laughs> चलो आपको आता है, कोई दिक्कत नहीं। जैसे x के सापेक्ष होता है अवकलन, x का वन हो जाएगा और यहाँ पर छः टी की घातें पाँच, यहाँ पर क्या आएगा d t upon d x आएगा, डी एक्स का क्रॉस इंटू कर दिया, तो डायरेक्ट ऐसे अवकलन किया जाता है, ठीक है। इतनी जानकारी आपको है। प्रतिस्थापन विधि जब यूज करते हैं तो दो मान रखना पड़ते हैं, एक माना है और ये डी एक्स के स्थान पर रखना पड़ता है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब आपको यहाँ पे लिखना है आई बराबर, जहां जहां मेरे प्यारे बच्चों x दिख रहा है t की घात छः रख दो, तो t की घात छः और एक बटा तीन, ठीक है, यहाँ पे आ जाओ, t की घात छः एक बटा छः प्लस का एक, और dx के स्थान पे क्या रख दो, छः टी की घातें पाँच और यहाँ पे dt, ठीक है। इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं।
इतना नोट कर लो। अब घात की घात में गुणा होता है, इसका गुणा करेंगे, आई बराबर वन अपॉन कितना मिलेगा, टी स्क्वायर मिल जाएगा, यहाँ पर टी मिलेगा प्लस का वन और छः आगे करके टी ऊपर लिख लो ये वाला। तो मेरे प्यारे बच्चों ये इससे कट जाएगा, तो घटा लो, ये दो घातें यहाँ पे घटा लो, टी की घात कितनी मिलेगी, तीन मिलेगी, अपान में टी प्लस का वन। अब यहाँ पर देखो एक ब्रैकेट मिला तो आंशिक भिन्न यहाँ पे यूज नहीं होगी। अब आपको दूसरा रूल यूज करना है, अंश में घात देखना है और हर में अधिकतम घात देखना है। अगर अंश की घात बराबर हो या बड़ी हो हर से तो भाग देते हैं, तो यहाँ पे बड़ी घात है, पहले आपको भाग लगाना है, ठीक है। तो देखो टी प्लस वन का भाग टी की घातें तीन में आपको देना है। सबसे पहले आपको टी की घात तीन बनाना है, तो टी स्क्वायर यहाँ पे लिखना पड़ेगा, क्योंकि एक घात यहाँ से, दो यहाँ से, तीन मिल गई। अब कैंसिल कर लो, लेकिन इसका इसमें भी गुणा होगा ना, टी स्क्वायर। अब ये पहला पद कैंसिल हो जाएगा, माइनस का टी स्क्वायर मिलेगा। अब, अब देखो भाग दिया जाएगा आगे या नहीं, घात अगर बराबर या बड़ी मिलती रहेगी शेषफल में तो भाग देते रहेंगे। तो यहाँ पर वन है, यहाँ पे दो है, अधिकतम मिली है तो भाग दो, तो माइनस है माइनस कर लो, टी की घात दो चाहिए, यहाँ पे कितनी है, एक है, तो एक यहाँ पे लिखना है। अब टी स्क्वायर मिल जाएगा माइनस का, तो टी स्क्वायर और यहाँ पर इंटू करेंगे माइनस का टी, कितना मिलेगा, ये प्लस हो गया, थोड़ा सा नीचे लिखते हैं आपको समझ में आ जाए, ये प्लस हो गया, ये प्लस, ये कट गया। तो यहाँ पर लिखते हैं क्योंकि थोड़ा नीचे चला जाएगा आपको दिखेगा नहीं, टी बचेगा। अब देखो शेषफल टी बचा, अब भाग जाएगा या नहीं जाएगा ना, बराबर घात मिलती है यहाँ से यहाँ से या बड़ी मिलती है इसकी घात, बराबर या बड़ी तो भाग दिया जाएगा। तो यहाँ पे वन है, यहाँ पे वन है, तो एक बार और आपको भाग लगाना है, ठीक है। वन का इसमें इंटू कर लो तो टी और प्लस का वन, तो माइनस माइनस ये कट गया, माइनस वन आ गया। आपको कैसे लिखना है, एक नंबर प्लस माइनस दो बटे तीन नंबर, तो एक नंबर ये हो गया, दो नंबर ये हो गया, तीन नंबर ये हो गया। तो ये रूल है लिखने का, ठीक है। शेषफल अगर माइनस का है तो यहाँ पे माइनस लेना है, शेषफल अगर प्लस का है तो यहाँ पे प्लस लेना है। चलो इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं।
लिख लो आई बराबर यहाँ पे क्या है छः है, ठीक है। एक नंबर है टी स्क्वायर माइनस का टी प्लस का वन, ठीक है। फिर शेषफल माइनस है, माइनस वन अपॉन ये तीन नंबर लिखना है टी प्लस का वन, ठीक है, और यहाँ पे डी टी। जितने पद हैं सभी का आपको अलग अलग समाकलन करना है। छः टी स्क्वायर का अलग करना है, इसका जब अलग करोगे टी मिलेगा, इसका जब करोगे प्लस का छः अचर पद मिलेगा, इसका जब करोगे माइनस छः वन अपॉन टी प्लस का वन डी टी, ठीक है। इन तीन पदों में एक्स की घात एन का फार्मूला लगाएंगे, इसको हम रफ कर देते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो आई बराबर इसका क्या हो जाएगा तीन बटा तीन, इसका क्या हो जाएगा टी स्क्वायर बटा दो, इसका क्या हो जाएगा सिक्स टी, इसका क्या हो जाएगा लॉग, क्योंकि एक घात में लॉग का फार्मूला बनाया गया। अपान में चर चेंज है, यहाँ से मैच करो, डी के पास में टी है, यहाँ पे टी प्लस वन, तो टी और टी प्लस वन आपने चेक किया तो चर चेंज पाया, तो आपको अवकलन करना है नीचे, तो टी का वन, वन का जीरो, सी जोड़ लेना है जब समाकलन हो जाता है, ठीक है। ये काट लो, तीन दूनी छः, दो तिया छः, तो आई बराबर टू टी क्यू माइनस का थ्री टी स्क्वायर प्लस का सिक्स टी माइनस का सिक्स लॉग टी प्लस का वन प्लस का सी। अब आपने क्या माना था, एक्स बराबर टी की घात छः, तो टी का मान निकाल लो यहाँ से, एक्स की घात एक बटा छः, ठीक है, घात का व्युत्क्रम कर लिया ना, अरे भाई यहाँ से टी का मान निकालो, ये घात इस तरफ भेज दो वन अपॉन सिक्स, ठीक है। इतना नोट करो, आगे बढ़ते हैं। हमें आंसर शीट चर एक्स में लानी है, आगे बढ़ते हैं। आई बराबर यहाँ पे टू है, एक्स की घात एक बटा छः रख लो और होल घात यहाँ पे कितनी है तीन, ठीक है, माइनस का थ्री टी स्क्वायर है, टी टी का मान कितना है एक्स की घात एक बटा छः घात दो है, प्लस का सिक्स टी है, टी का मान डायरेक्ट एक्स की घात एक बटा छः, और फिर क्या है यहाँ पे माइनस का सिक्स लॉग एक्स की घात एक बटा छः और प्लस का वन प्लस का सी। कट्टा पिट्टी करेंगे क्यों घात की घात में गुणा होता ना। चलो इतना हम रफ कर देते हैं।
अब देखो घात की घात में गुणा होता है, करो गुणा, तीन दूनी छः तो कितना मिलेगा एक बटा दो, यहाँ पे एक्स लिखो, एक्स की घात एक बटा दो, यहाँ से कितना मिल जाए माइनस एक्स की घात दो तिया छः, एक बटा तीन मिलेगा, और फिर यहाँ से एक्स की घात एक बटा छः ऐसे रखो, माइनस का छः लॉग एक्स की घात एक बटा छः प्लस का वन प्लस का सी। एक लाइन और लिखो, यहाँ पे रूट आ जाएगा क्योंकि आधी घात रूट की होती है, माइनस थ्री एक्स की घात एक बटा तीन प्लस छः एक्स की घात कितनी हो जाएगी यहाँ पे एक बटा छः माइनस का छः लॉग एक्स की घात एक बटा छः प्लस का वन और प्लस का सी। ये आंसर शीट आ गई है, इतना आप लोग नोट कर लो। अब अगले प्रश्न की ये बारी नहीं करेंगे उसके साथ कोई यारी। अब आपको प्रश्न पांचवें का का देख लेना है। यहाँ पर बताया गया है अनिश्चित समाकलन का मान ज्ञात कीजिए। पहले यहाँ पे लिख लो प्रश्न पांचवें का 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 हल आई के बराबर आपको लिख लेना है x into tan square x d x. मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है टेन स्क्वायर एक्स, तो टेन स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन नहीं होता है। किसका किसका नहीं होता है यहाँ पर देख लो, साइन स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन नहीं होता है, कॉस स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन नहीं होता है, टेन स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन नहीं होता है, कॉट स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन नहीं होता है, सेक स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन होता है टेन एक्स, ठीक है ना, कॉसिक स्क्वायर एक्स का डायरेक्ट समाकलन होता है माइनस का कॉट एक्स प्लस का सी, मतलब दो का डायरेक्ट होता है समाकलन, चार का नहीं होता है। यहाँ पर टेन स्क्वायर है तो हम यहाँ पे टेन स्क्वायर बताते हैं। अगर इसका समाकलन करना है आपको क्या करना है, sec square x minus one रख देना है। यहाँ पर हम यही रखेंगे sec square x minus one और एक्स का इंटू भी कर देंगे, हो जाएगा समाकलन। साइन स्क्वायर एक्स और कॉस स्क्वायर एक्स और कॉट स्क्वायर एक्स, इसका भी बता देते हैं। अगर कॉट स्क्वायर एक्स का समाकलन करना है तो cosec square x minus one रख लो, इसका करो समाकलन, इसका हो जाएगा। अगर हम बात करें साइन स्क्वायर एक्स, इसका समाकलन डायरेक्ट नहीं होता है, फिर किसका करोगे हो जाएगा। जैसे आपसे कहेंगे कॉस टू एक्स ले लेते हैं, दो फार्मूले होते हैं साइन के पदों में कॉस के पदों में, तो यहाँ पे देखो वन माइनस का टू साइन स्क्वायर एक्स, अगर यहाँ से हम साइन स्क्वायर एक्स का मान निकालेंगे, इसको इस तरफ भेजेंगे, इसको उस तरफ, तो वन यहाँ पर माइनस हो जाएगा कॉस टू एक्स बटे दो। कहने का मेरा मतलब है अगर साइन स्क्वायर एक्स का मान निकालेंगे तो इतना मिलेगा। अगर आपको करना है साइन स्क्वायर एक्स का समाकलन, डायरेक्ट नहीं होता है, इसका कर लेना, इसका हो जाएगा। ऐसे ही यहाँ पर इसका एक और फार्मूला होता है कॉस टू एक्स का, कॉस के पदों में इसको हम रफ कर देते हैं, two cos square x minus one. तो यहाँ से कॉस स्क्वायर एक्स का मान निकालेंगे तो वन प्लस का कॉस टू एक्स के बटे दो, अगर इसका समाकलन करोगे तो इसका हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स का। तो चार का डायरेक्ट नहीं होता है, दो का होता है, इतनी जानकारी आपको होना चाहिए अगर आपने अनिश्चित समाकलन की प्रैक्टिस की है तो इतनी जानकारी होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे देखो i बराबर x sec square x minus one हमने रख लिया टेन स्क्वायर एक्स के स्थान पर, क्योंकि सेक स्क्वायर थीटा बराबर होता है वन प्लस का टेन स्क्वायर थीटा, ये होता है, समझ गए। अब देखो यहाँ पे करना क्या है, आई के बराबर लिखना है, एक्स का इंटू कर लो, x into sec square x minus का एक्स और डी एक्स, ठीक है। दो पद हैं, दोनों का अलग अलग आपको समाकलन करना है, इसका अलग करना है और इसका अलग करना है। यहाँ पर आईलेट हम यूज करेंगे तो यहाँ पर x जो है इसमें मिल जाएगा a में और सेक जो है t में मिल जाएगा, a पहले t बाद में, तो इसको फर्स्ट इसको सेकंड, जो पहले फलन मिल जाए उसको फर्स्ट और जो बाद में मिले उसे सेकंड। फर्स्ट को ऐसे रखेंगे, सेकंड का समाकलन, सेक स्क्वायर का क्या होता है टेन होता है, ठीक है, माइनस फर्स्ट का अवकलन वन होता है एक्स का और इसका समाकलन हो चुका है, सेम टू सेम आपको लिख देना है इसका एक्स स्क्वायर अपॉन टू। अभी सी नहीं जोड़ेंगे जब तक इसका समाकलन नहीं हो जाता। तो i बराबर एक्स टेन एक्स, तो यहाँ पर वन का इंटू अगर कर दें टेन में तो टेन एक्स मिलेगा, तो टेन एक्स का समाकलन बोलो लॉग मोड सेक एक्स, ठीक है, इतना ही होता है, डायरेक्ट फार्मूला है। और इसको एट it is लिख लो, हो गया, ठीक है। पांचवी का का जो है कंप्लीट हो गया, नोट कर लो। अब इसको हम रफ कर देते हैं। अगला प्रश्न आपको देख लेना है, चलो बता देंगे किस पार्ट से लिया गया है। अगला प्रश्न आप लोग पढ़ लो तब तक। चलो भाई यहाँ पे नंबर हम चेंज कर लेते हैं, उसके बाद पढ़ेंगे उसको। देखो यहाँ पर बताया गया अवकल समीकरण को हल कीजिए, तो ये प्रश्न जो है पार्ट नौ से लिया गया है, अवकल समीकरण एनसीईआरटी से बता रहे हैं। लिख लो, अवकल समीकरण को हल करेंगे तो यहाँ पर आपको लिख लेना है अवकल समीकरण, तो y माइनस का x dy upon d x बराबर में a इंटू में y square plus d y upon d x. मेरे प्यारे बच्चों कितनी विधि हैं? तीन विधि हैं। एक विधि यहाँ पे यूज होगी, पहली विधि है चरों को पृथक करने की विधि, यहाँ पे लिख देते हैं चरों को पृथक करने की विधि। दूसरी क्या है? समघातीय तीसरी क्या है? रैखिक अवकल समीकरण। तीन विधियां हैं, एक विधि से ये हल होगा। अभी आप बता नहीं पाओगे कौन सी विधि यहाँ पे यूज होगी। तो करना कैसे है, डी वाई अपॉन डी एक्स से दो पद दिख रहे हैं, पहले D Y upon D x का एक पद बनाना है, कहने मतलब है D Y upon D x का मान निकालो, फिर उसके बाद बता पाओगे कौन सी विधि यहाँ पे यूज होगी। जब भी आपको अवकल समीकरण मिल जाए, आपको दो पद डी वाई अपॉन डी एक्स या तीन पद, मतलब दो या दो से ज़्यादा मिल जाए, तब आपको डी वाई अपॉन डी एक्स का मान निकालना है, फिर उसके बाद ही आपको चेक करना है विधि। ठीक है, तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पर ए का इंटू कर लो पहले, ठीक है, इसको सेम टू सेम लिख लो, ए वाई स्क्वायर प्लस का A D Y upon D X, A का इंटू हमने कर दिया। अब इसको उस तरफ लेके जाओ, इसको इस तरफ लाएंगे, A D Y upon D X, इसको इस तरफ लाएंगे तो क्या हो जाएगा, प्लस का X D Y upon D X. समझ रहे हो, इसको इस तरफ लाए ये नेगेटिव का हो गया, इसको उस तरफ लेके गए पॉजिटिव का हो गया, क्योंकि चिन्ह विपरीत हो जाता है। यहाँ से कॉमन ले लो, क्या मिलेगा बताओ, वाई वन माइनस का ए वाई। समझ रहे हो, जब हमने कॉमन लिया वाई तो यहाँ से चला गया वन, यहाँ से चला गया एक वाई बचे। यहाँ पे देख लो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर अगर हम कॉमन ले लें तो ए प्लस एक्स मिलेगा, ठीक है, D Y upon D X common ले लिया। अब D Y upon D X निकालो यहाँ से, तो D Y upon D X बराबर इसको नीचे भेज दो तो y into one minus A Y upon में ये नीचे भेजेंगे ना तो ए प्लस एक्स हो, हो जाएगा। तो मेरे प्यारे बच्चों पहली विधि चेक करवाते हैं यूज होगी या नहीं। इसका मतलब ये है चरों को पृथक करने की विधि का कि अगर x वाला पद है dx के पास में होना चाहिए, y वाला पद है dy के पास में होना चाहिए, तो चरों को पृथक करने की विधि हम यूज करते हैं। तो यहाँ पर आपको दिख रहा है केवल और केवल y दिख रही है ब्रैकेट में बाहर, तो इस पूरे को हम dy को दे देंगे। और ये a plus x है ना, इसमें कहीं y दिख रही है नहीं, तो dx का क्रॉस इंटू कर देंगे, तो यहाँ पे चर सेपरेट हो जाएंगे। तो इसीलिए चरों को पृथक करने की विधि यहाँ पे यूज होगी, तब आपको आगे विधि नहीं चेक करना है। अगर ये विधि यूज ना होती तब हम दूसरी विधि चेक करते और फिर ये भी ना होती तो तीसरी विधि चेक करते। वन बाय वन ऐसे ही पेपर में आपको चेक करना है, जैसे यहाँ पर हम आपको बता रहे हैं, क्योंकि अवकल समीकरण आएगा ये नहीं बताएगा कि कौन सी विधि आपको लगाना है, खुद चेक करना है कि कौन सी विधि यूज होगी। तो जैसा बता रहे हैं वैसा काम करो। तो यहाँ पे क्या लिख लो, चरों को पृथक करने की विधि। चलो भाई, y का पद हमें देना है dy को, तो नीचे भेज दो y इंटू में वन माइनस ए वाई बराबर में क्रॉस इंटू कर दो, मेरे प्यारे बच्चों, ये dx का क्रॉस इंटू करते हैं, जब हमने ये विधि आपको पढ़ाई तो 100% आपको बताया dx का क्रॉस इंटू ही होता है, ठीक है। ये जानकारी आपको होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर क्या करना है, चर सेपरेट हो गए, इसके बाद में समाकलन करना है। दोनों पक्षों का समाकलन करने पर, दोनों पक्षों का समाकलन करने पर आपको सिंबल देना है, बराबर के मेरी तरफ, ठीक है ना, बराबर के उस तरफ। चलो वन लिख लो और नीचे ए प्लस एक डी एक्स यहाँ पे लिख लो, चाहो ऐसे यहाँ पे कर लो, वन ऊपर और इस तरफ डी वाई लिख लो, ठीक है। अब समाकलन करेंगे, यहाँ पर कितने ब्रैकेट देख रहे हैं, एक और एक इसका, जैसे वाई अकेला है तो y प्लस जीरो लिख लो ऐसे करके, या माइनस जीरो लिख लो, एक ब्रैकेट इसका एक इसका, दो मिल गए। तो दो या दो से ज़्यादा ब्रैकेट जब मिल जाते हैं तो आंशिक भिन्न का यूज करके समाकलन होता है फलन का। यहाँ पे एक घात है तो एक घात के लिए लॉग का फार्मूला बनाया गया तो यूज हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, आंशिक भिन्नों में वियोजित करने पर, वियोजित करने पर या तोड़ने पर बराबर के मेरी तरफ आपको आंशिक भिन्न लगाना है। इसको हम रफ कर देते हैं, इतना आपने नोट कर लिया होगा। देख लो यहाँ पे कैसे यूज होती है, एक तो शॉर्ट में, एक तो लॉन्ग में। शॉर्ट में का मतलब है ए बी सी का डायरेक्ट मान निकलता है और लॉन्ग में का मतलब है ए बी सी का मान डायरेक्ट नहीं निकलता है। तो शर्त होती हैं दो, अगर दो शर्त सेटिस्फाई हो जाती हैं तो शॉर्ट में यूज करेंगे। जैसे पहले ब्रैकेट की बात करें, वाई की अधिकतम घात देखना है वन, दूसरे ब्रैकेट में वाई की अधिकतम घात वन, पहली शर्त सत्य हो गया। दूसरी शर्त क्या है, होल घात देखते हैं ब्रैकेट, जैसे वाई है तो वाई माइनस जीरो कर लो ऐसे, चाहे प्लस जीरो कर लो, तो इसकी होल घात देखो कितनी मिली वन, इस ब्रैकेट की होल घात देखो दूसरे वाले वन, तो दोनों शर्तें क्या हो गई सत्य, तो शॉर्ट में आंशिक भिन्न यूज होगी। अगर इनमें से एक भी शर्त असत्य होती तो लॉन्ग में यूज होती आंशिक भिन्न। इसकी जानकारी आपको होना चाहिए, जब हमने आपको सिलेबस पढ़ाया तब हमने आपको बताया था, ठीक है। तो देखो y के लिए ऊपर a लिखना है, फिर प्लस प्लस करके ही आपको पद लिखना है। दूसरे वाले के लिए b ऊपर लिखना है, ए और बी के मान डायरेक्ट निकलेंगे, बताएंगे पहले बराबर के इस तरफ देख लो, इसका तो हो जाएगा ना, अवकलन करो, चर चेंज है क्योंकि यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे ए प्लस एक्स, तो चर चेंज है, अवकलन करेंगे नीचे, तो ए का जीरो, एक्स का वन, और सी अभी नहीं जोड़ेंगे क्योंकि इस तरफ समाकलन अभी नहीं हुआ है। मेरे प्यारे बच्चों ए का मान निकालेंगे, ए के नीचे देखो वाई, तो यहाँ पर आपको वाई को छुपाना है। ये कब छुपेगा, जब जीरो बनेगा, तो वाई के स्थान पे आपको जीरो रख देना है, ये जीरो बन गया। अब आपको वाई छुपा लेना है। अब जहाँ जहाँ वाई है कितना रखना है, जीरो रखना है, वन माइनस जीरो, तो ए का मान क्या मिला, वन मिला, ठीक है। अब देखो v का मान निकालना है, v के बटे देखो वन माइनस ए वाई है, तो आपको जीरो बनाना है यहाँ पे, ठीक है, फिर छुपाना है और फिर v का मान निकलेगा। तो मेरे प्यारे बच्चों देखो, अगर हम y का मान रख दें वन अपॉन ए, ये मान कहाँ से निकलता है, हम अपने पास से नहीं लिखते हैं, यहीं से लेते हैं, जीरो कर लो, y का मान निकाल लो, वन अपॉन ए निकलेगा। तो डायरेक्ट आप सीख सकते हो कि अगर जीरो बनाना y के स्थान पे ऐसा कितना रख दें ये जीरो बन जाए ब्रैकेट, तो डायरेक्ट भी सीख सकते हो, क्या दिक्कत है। Y का मान वन अपॉन ए रखोगे ये जीरो बन जाएगा, छुपा लो। अब जहाँ जहाँ y है वन अपॉन ए रखना है, यहाँ पे है, और जिसको छुपाते हैं यहाँ पे नहीं रखते हैं मान, तो कितना मिलेगा, ए मिलेगा, v का मान ए मिल गया, ठीक है। मार्कर अब ले लेते हैं और आगे बढ़ते हैं। जब a और b का मान पता चल जाए तब आपको हटा देना है a और b, वन माइनस का ए वाई, ठीक है, बराबर में log mod a plus x, ठीक है। इसका तो बताओ, इसका समाकलन क्या होगा, लॉग मोड वाई, इसमें a आगे कर लो, होल पावर जैसे ये है वैसे ये है, इसका भी कर लो, अवकलन कर लो नीचे, जैसे यहाँ पे अवकलन किया था ऐसे यहाँ पे करो, वन का जीरो और माइनस ए वाई का वन, ठीक है, बराबर में log mod a plus x. मेरे प्यारे बच्चों हर एक पद में आपको लॉग दिख रहा है, हर एक पद में क्या दिख रहा है, लॉग दिख रहा है, तो आपको सी जोड़ना है कि लॉग सी जोड़ना है। पिछली हम क्लास में बता चुके हैं हर एक पद में अगर लॉग है तो लॉग सी आपको जोड़ना है। लेकिन यहाँ पर गुणांक देखो, जैसे यहाँ पर ये कट जाएगा ना तो गुणांक वन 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 मिल जाएगा, फार्मूला लग जाएगा ना, लॉग के फार्मूले याद है ना तीन, उनमें से कोई ना कोई लग जाएगा। तो आपको क्या करना है, लॉग सी जोड़ना है, चाहे मोड कर लो, क्योंकि यहाँ पे भी मोड, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, याद रखना हर एक पद में अगर लॉग है तो सी समाकलन नहीं जोड़ना है, लॉग सी आपको जोड़ना है, ठीक है। अगर एक भी पद में, एक दो तीन, तीन पद में एक भी पद में अगर लॉग ना होता तो हम सी जोड़ते हैं। इतनी जानकारी आपको होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, इतना आप लोग नोट कर लो। चलो भाई, लॉग मोड वाई यहाँ पे काट लो, माइनस का log mod one minus a y बराबर में फार्मूला लगा लो, लॉग एम एन लग जाएगा ना, c into a plus x whole मापांक कर लो, क्योंकि फार्मूला होता है। इसको हम रफ कर देते हैं और फार्मूला आपको बताते हैं कि होल मापांक में कैसे चेंज होता है। जैसे जेड वन है ना, दो सम्मिश्र संख्याएं हैं तो क्या होता है, गुणे में अगर है तो होल मापांक में चेंज हो जाता है। ये क्लास इलेवेंथ में आपने पढ़ा होगा, दो सम्मिश्र संख्याओं का अलग अलग मापांक है तो उनका होल मापांक बराबर में लिखा जाता है। ठीक है, यहाँ पे लॉग एम अपान एन लिख दो तो वाई के बटे इतना, होल मापांक में इसको भी लिख लिया। ठीक है, बराबर में इतना लिख लो। अब मेरे प्यारे बच्चों होल मापांक लिखा है बटे में, ये भी है, देखो जेड वन का अलग मापांक है और जेड टू का अलग मापांक है, तो जेड वन और जेड टू का होल मापांक हो जाता है। जैसे एम अपान एन फार्मूला लगाया तो इसका मोड और इसका मोड, होल हमने मोड ले लिया। ठीक है, अब दोनों पक्षों से क्या हटा दो, लॉग हटा दो। तो यहाँ पर मेरे प्यारे बच्चों दोनों पक्षों से हम लॉग हटा देंगे, तो जब लॉग हटेगा तो मापांक भी हट जाएगा। जहाँ लॉग है वहाँ मापांक है, जहाँ लॉग नहीं है वहाँ पे मापांक नहीं है। इसका इसमें इंटू कर दो, वाई बराबर c into a plus x one minus का ए वाई। ठीक है ना, ये आ गया, मतलब आपका समीकरण बताया था हल करो, तो ये आंसर शीट निकली है, किसमें निकली है, व्यापक हल में निकली है। यहाँ पे लिख देते हैं व्यापक हल। मेरे प्यारे बच्चों इसको व्यापक क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पे सी आपको दिख रहा है ना, स्वयं अचर बोलेंगे, समाकलन नियतांक को यहाँ पे स्वयं अचर बोलेंगे, तभी यहाँ पे व्यापक हल निकला। अगर सी ना होता, ठीक है, तो बोलते विशिष्ट हल। ठीक है, इसको हम रफ कर देते हैं और अगला प्रश्न जो है हल करवाते हैं। रफ होने में ये टाइम जो है आपका थोड़ा चला जाएगा, कोई बात नहीं है। अगला प्रश्न देख लो, गा, यहाँ पे नंबर हम चेंज कर देते हैं। गा में क्या बताया गया है, यहाँ पर बताया गया है यदि वेक्टर ए वेक्टर बी तथा वेक्टर सी को तीन सदिश हैं तो सिद्ध कीजिए इतना बराबर इतना। तो ये जो है प्रश्न कहाँ से लिया गया है, पाठ दस से लिया गया है, प्रश्नावली दस दशमलव पाँच से। तो एन सी ई आर टी की लास्ट में, मतलब एन सी ई आर टी की किताब अगर है तो लास्ट में ये प्रश्नावली मिल जाएगी। तो फार्मूला याद होगा, हमने लिखाया भी था। चलो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पर हम एल एच एस ले लेते हैं। ठीक है, एल एच एस लिख लो, वी क्रॉस सी, और वेक्टर आपको लगा लेना है, ठीक है। वी क्रॉस सी एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में सी क्रॉस ए, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या ले लिया, डी, वेक्टर डी ले लिया, इसको मान लिया, चाहे इसको मान लो चाहे इसको, ठीक है। Vector C cross vector A. अब यहाँ पर एक फार्मूला लगाना है, क्रॉस दो जगह है, तो एक फार्मूला पिछली क्लास में हमने आपको बताया था। देखो फर्स्ट, फिर क्रॉस सेकंड, फिर क्रॉस थर्ड, यही है, बराबर होता है पहले का अदिश गुणन तीसरे के साथ, फिर दूसरा ऐसे ही रखते हैं, फिर माइनस, फिर पहला अदिश गुणन दूसरे के साथ रखते हैं, तीसरा ऐसे ही रखते हैं, ठीक है। कैसे याद रखना, 123 से याद रखना, 123 फिर 132 फिर 123। तो ये कोड है, आप लोग याद कर लेना, क्योंकि दो बार क्रॉस जब दिख जाए सदिशों में तो यही फार्मूला आपको यूज करना है, ठीक है। तो यूज करते हैं, थोड़ा इस तरफ से लिखते हैं डी, पहले नंबर 1 2 3, ठीक ठीक है। डी का डाट लगाएंगे ए के साथ, बाहर रहेगा सी, देख लो 1 का 3 के साथ डाट लगा, सेकंड बाहर रहा, फिर माइनस डी का मतलब फर्स्ट का सेकंड के साथ डाट लगाएंगे, थर्ड बाहर रहेगा, ठीक है, ऐसे करके। अब मेरे प्यारे बच्चों वेक्टर डी आपने माना था, यहाँ पर देख लो vector V cross vector C, यही माना था, ठीक है, वापस रखो तो vector V cross vector C बाहर क्या है, वेक्टर ए, ठीक है। ये ब्रैकेट आपको गोल ही लगाना है, ठीक है। यहाँ पे रख लो vector V cross vector C, ये डी का मान वापस रख रहे हैं, डॉट ये, फिर वेक्टर ए। मेरे प्यारे बच्चों ये आपने सीखा होगा, कैसे हम आपको बताते हैं। जैसे आपने सीखा होगा vector A vector B vector C, ठीक है। अगर हम बाहर निकालते हैं, चाहे आगे से निकालो चाहे पीछे से निकालो, तो यहाँ पे बाद में है तो हम क्या करेंगे, निकाल लेंगे। जैसे सी निकाला हमने, क्या निकाला, सी निकाला, ठीक है। ये है अदिश त्रिगुणन, इस ब्रैकेट को क्या बोलते हैं, अदिश त्रिगुणन बोलते हैं। तो हमने सी निकाला तो ब्रैकेट में क्या आएगा, vector A cross vector B, मतलब ये फार्मूला आपको यूज करना है। तो देखो यहाँ पर ये दिया गया, इसको अंदर भेजेंगे, जो बाद में है उसे बाद में, जो पहले सदस्य है उन्हें पहले लिखा जाएगा। तो यहाँ पर देखो वी, फिर थोड़ा सा स्पेस, फिर ए, समझ रहे हो भाई, बाद वाला बाद में ही लिखना है, ठीक है। बाहर क्या है, वेक्टर सी माइनस, ऐसे इसे अंदर भेज दो, यही फार्मूला यूज़ कर लो, वेक्टर वी फिर वेक्टर सी फिर वेक्टर सी, बाद वाला बाद में लिखना, पहले वाले पहले वाले लिखना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अब इसको हम रफ कर देते हैं और एल एच एस में ही आपको लिखना है फार्मूला, ये रट्टा लगा लेना है भाई। चलो भाई आगे बढ़ते हैं। आपने पढ़ा होगा कि अगर अदिश त्रिगुणन में सेम टू सेम सदिश मिल जाते हैं, जैसे देखो यहाँ पर हम दो यूज करेंगे, जैसे फार्मूले ए बी सी बराबर होता है वी सी ए के बराबर होता है सी ए वी के। एक सिमेट्री है, देखो ए बी सी ए से स्टार्ट है, यहाँ पे बी से स्टार्ट है, यहाँ पे सी से। एक फार्मूला ये लगाना। और अगर आपको सेम टू सेम दिख जाते हैं अदिश त्रिगुणन में दो सदिश, अगर आपको सेम टू सेम दिख जाते हैं अदिश त्रिगुणन में, यहाँ पर क्या लिख दें, जैसे बी है, यहाँ पे सी है, यहाँ पे बी है, बराबर आपको जीरो कर लेना है। ये दो फार्मूले आपको यहाँ पे यूज करना है। इसको हम रफ कर देते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पर बी सी ए है, हमको लाना है ए बी सी, तो बी सी ए के बराबर है ए बी सी, तो यहाँ पर लिख दो ए फिर बी और फिर सी, ठीक है ना। अब बाहर क्या है मेरे प्यारे बच्चों, बाहर जो है उसे ही लिखो वेक्टर सी। यहाँ पर जीरो कर लो, क्योंकि दो सदिश सेम टू सेम है। जब दो सदिश सेम टू सेम होते हैं तो आंसर शीट जीरो आती है। अब आंसर शीट मैच कर लो आप लोग, आ गई, इसको हम रफ कर देते हैं, आ गई होगी, ठीक है। Vector A vector B vector C, और यहाँ पे सी कर लो, ये आंसर शीट आ गई आर एच एस। तो इसका गर्दा उड़ गया। अब घा लगवाते हैं, इसको हम रफ कर देते हैं। आप लोग पढ़ लो क्या दिया है और क्या हमसे मांगा गया है। तो यहाँ पे हम नंबर चेंज कर देते हैं। ये रहा घा। यहाँ पर क्या बताया गया है, यदि त्रिभुज ए बी सी की भुजा ए सी का मध्य बिंदु ई है तो सिद्ध कीजिए इतना बराबर इतना, ठीक है। ये जो है प्रश्न किस पार्ट से लिया गया, पार्ट दस से लिया गया, सदिश बीजगणित से, ठीक है। तो आपको एक त्रिभुज बना लेना है, ये लो त्रिभुज, यहाँ पे ए डाल लो, यहाँ पे बी डाल लो, यहाँ पे सी डाल लो, ए बी सी ले लिया। भुजा ए सी का मध्य बिंदु ई है, अब ए सी का मध्य बिंदु क्या है, ई है, तो ये ले लो ई, ठीक है। फिर आगे क्या लिखा है, सिद्ध कीजिए वी ई, तो देख लो वेक्टर बी ई है, यहाँ पे दिशा है, वेक्टर का मतलब दिशा, तो आपको दिशा देनी है बी ई, बी से ई तक आपको तीर लगाना है। मतलब पूरे प्रश्न में, पूरे प्रश्न में चाहे वो सिद्ध करना हो, सब कुछ उठा के आपको डायग्राम पूरा करना है, ठीक है।
अब यहाँ पे देखो बी से ए गया है, बी से ए गया है, ठीक है, तीर लगा रहे हैं। फिर बी से सी बताया है, बी से सी, ऐसे करके तीर लगाना है, ठीक है। और जो नहीं लगे हैं जैसे ए सी है तो उसका बाद में देखेंगे, लेकिन यहाँ पर आपको सदिश त्रिभुज का नियम यूज करना है। जैसे यहाँ पर वी ई है, अगर क्रॉस इंटू करो टू बी ई मिलेगा, तो आपको एक दफ़ा इसमें लगाना है सदिश त्रिभुज का नियम और एक दफ़ा इसमें लगाना है। तो यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा त्रिभुज वी सी ई में सदिश त्रिभुज का नियम लगाने पर, सदिश त्रिभुज का नियम लगाने पर। तो मेरे प्यारे बच्चों क्या होता है सदिश त्रिभुज का नियम, हम आपको बता देते हैं। जैसे दो भुजाओं के सदिश सेम दिशा में होते हैं, एक अपोजिट होता है। तो यहाँ से देखा वी, तो आपको बी ले लेना है, बी ले लिया, ये आपने तीर पकड़ लिया। अब दो तीर एक ही दिशा में होना चाहिए, एक बी सी मिला है और सी से ई कर लो, सी से क्या कर लो, ठीक है, ऐसे समझ में आ गया होगा। इसे समीकरण एक डालो भैया, एक तीर आपने ले लिया, अब दो तीर जो है एक ही दिशा में होना चाहिए, ठीक है। अब इसको हम रफ कर देते हैं, आगे बढ़ते हैं। देखो अब इस त्रिभुज में लगाना है, त्रिभुज क्या है, चाहे जैसे लिखो, त्रिभुज में कोई दिक्कत नहीं है, में सदिश त्रिभुज का नियम लगाने पर, सदिश त्रिभुज का नियम लगाने पर लगाओ। तो यहाँ पर बी फिर पकड़ना है, तो वी हमने पकड़ लिया, ठीक है, इसका तीर पकड़ लिया। अब दो तीर एक ही दिशा में होना चाहिए, दो भुजाओं के, एक तो बी ए एक तो ए ई ले लो, तो बी ए और प्लस का ए ई, समीकरण नंबर दो डालो। और यहाँ पे थोड़ा और लिख लेना, क्यों यहाँ पर क्या बोला है, भुजा ए सी का मध्य बिंदु ई है, इसकी जरूरत पड़ेगी, तो थोड़ा सा इतना तो लिख ही लेना, यहाँ पर लिख लेना है भुजा ए सी का मध्य बिंदु, मध्य बिंदु ई है, तो that is, इसका मतलब जानते हो आधा आधा होता है। तो ए से सी तक गया, ए से सी तक, तो ए ई किसकी आधी हो जाएगी, ए सी की, ठीक है, और ई सी किसकी आधी हो जाएगी, ए सी की। तो क्या करना है, डायग्राम बनाना, फिर इस, इतना नोट करना, फिर इतना नोट करना, क्योंकि इसकी हमें जरूरत पड़ेगी, ठीक है। अब क्या करेंगे, यहाँ पर हमको क्या चाहिए, टू बी ई चाहिए। समीकरण एक व दो को जोड़ने पर, समीकरण एक व दो को जोड़ने पर जोड़ लो, B E B E two V E आ गया। यहाँ पे देखो वी सी, ठीक है, प्लस सी ई, ठीक है, प्लस यहाँ पे देखो वी ए और प्लस ए ई। अब हमें क्या लाना है, यहाँ पे बी ए बी सी लाना है, तो ये बी ए रहा और ये बी सी रहा, ये कैंसिल होगा, ये लिखा ना, इसी से कैंसिल होगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हल कर रहे हैं, आप लोग कंप्लीट उतार लेना है, क्योंकि रफ करेंगे आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि सदिश त्रिभुज का नियम यहाँ पे यूज कर रहे हैं। तो देखो टू वी ई ऐसे ही लिखो, two vector V E same to same लिखो बराबर। तो आपको क्या पकड़ना है, यहाँ पर बी ए पहले लिखा, बी ए पहले लिख लो, फिर बाद में बी सी लिखा, बी सी बाद में लिख लो, ठीक है ना। अब देखो यहाँ पे सी ई, यहाँ पे क्या है, ई सी है, तो इसे पहले चेंज करो, माइनस आ जाता है, बाद वाला पहले लिखो, पहले वाला बाद में, तो माइनस आ जाता है। यहाँ पर देखो ए ई, ये तो मैच हो गया, ठीक है, मान रख लो यहाँ से, तो टू वेक्टर वी ई बराबर में इसे ऐसे ही लिखो, वेक्टर वी ए प्लस का वेक्टर बी सी। यहाँ पे देखो ई सी किसके बराबर है, one upon two A C के। फिर देखो ए ई किसके बराबर है, one upon two A C के, तो ये कट जाएगा ना, निगेटिव पॉजिटिव। अब बी ई का मान निकाल लो, दो का भाग लगा दो, तो वी ए प्लस का वी सी, ये हो गया सिद्ध। देख लो मज़ा आ गया होगा, नोट कर लो जल्दी इसको। अब हम रफ कर देते हैं भाई, अगला प्रश्न देख लो, तब तक आप लोग अगला प्रश्न देखो, तब तक इसको हम रफ करते हैं, उसको भी रफ कर देते हैं भाई। ये लो रफ हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न है अड़ा, यहाँ पर हम नंबर चेंज कर लेते हैं। चलो भाई यहाँ पर क्या बताया, यदि y बराबर इतना है तो सिद्ध कीजिए d y upon d x बराबर one upon one plus x square, ठीक है। तो ये प्रश्न किस पार्ट से लिया गया, पार्ट पाँच से, सांद्रता तथा अवकलनीयता, वहाँ पर आपको अवकलन सिखाया था, ठीक है। तो दिया है लिख लो, क्या लिख लो, दिया है, क्योंकि यहाँ पे लिखा है यदि, यदि का मतलब होता है दिया है। क्या लिखना है, y बराबर टेन इनवर्स, मेरे पास क्या है, ए एक्स माइनस का v upon ए एक्स प्लस का बी। अगर आपने डायरेक्ट अवकलन कर दिया तो आंसर शीट मैच नहीं कर पाओगे, डायरेक्ट अवकलन नहीं करेंगे तो हाथी से चींटी बनाएंगे। हाथी से, ये कोण है, इसको हाथी बोलते हैं, क्योंकि अवकलन करोगे टेन इनवर्स का, फिर इसका दोबारा करोगे तो हाथी का करो, करोगे अवकलन तो टाइम ज़्यादा लगेगा। हाथी से चींटी बनाएंगे, उसके बाद अवकलन करेंगे टेन इनवर्स, आपको ए कॉमन ले लेना है तो x minus b upon a, ठीक है, यहाँ से ए कॉमन ले लो तो एक्स प्लस का बी अपान ए। मेरे प्यारे बच्चों आपके समझ में आ रहा होगा, ये इससे ये कैंसिल हो गया। यहाँ पे कुछ मिसप्रिंट है, हम देख लेते हैं अंसाल में कौन सा प्रश्न है भाई। बी एक्स प्लस ए है, हमने क्या बताया था, कुछ मिसप्रिंट है, बी एक्स प्लस ए है, बी एक्स प्लस ए ठीक कर लेना, ठीक है, बी एक्स प्लस ए है तो बी एक्स और प्लस का ए, हमने ए कॉमन लिया ना, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा v upon a into x plus का वन, ठीक है, ए से ए कट गया, आगे बढ़ो, टेन इनवर्स अंश में क्या आपने देखा x minus b upon a, ठीक है, वन को पहले लिखो, फिर एक्स को पहले लिखो, we upon ए को बाद में लिखो, बीच में गुणा। ऐसा क्यों किया, क्योंकि आपको एक फार्मूला याद होगा tan inverse x minus y upon one plus x y, ठीक है, बता देते हैं यहाँ पर हम फार्मूला कौन सा यूज करेंगे, देख लो, जैसे tan inverse x minus tan inverse y के बराबर होता है टेन इनवर्स एक्स माइनस का वाई अपान वन प्लस का एक्स वाई, ये फार्मूला हम यूज करेंगे। कहने मतलब है ये आपको क्लोज दिया है, इसका ओपन आपको इस तरीके से लिखना है, फिर उसके बाद अवकलन करना है, ठीक है। वाई बराबर टेन इनवर्स एक्स, फिर माइनस के बाद में टेन इनवर्स, यहाँ पे क्या है बी अपान ए, तो बी अपान ए। अब आपको अवकलन करना है एक्स के सापेक्ष, तो एक्स के देखो हाथी से हमने चींटी बना लिया, बनाया, अब अवकलन आसान हो जाएगा। तो एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर, एक्स के सापेक्ष अवकलन करने पर रफ करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, नोट करते रहा करो, ठीक है। अब आपको करना क्या है, इस हिंदी का मतलब होता है डी अपॉन डी एक्स बराबर के मेरी तरफ रखना है, डी अपॉन डी एक्स बराबर के उस तरफ रखना है, tan inverse v upon a, ठीक है। यहाँ पर y का हो जाएगा d y upon d x, यहाँ पे इसका अवकलन होगा वन अपॉन वन प्लस अचर पद का क्या होगा जीरो। यहाँ पर x नहीं दिख रहा है, जब x नहीं दिख रहा है तो आंसर शीट जीरो आती है अचर पद की, ठीक है। तो d y upon d x बराबर one upon one plus x square, तो ये आंसर शीट आ गई, यही हमको सिद्ध करना था।
तो मेरे प्यारे बच्चों ये लास्ट का प्रश्न देख लो, क्या ये रिपीट हुआ है, ये हो चुका है, कहाँ पे हो चुका है, 2020 का दूसरा सेट है, सेट कोड है 324 एक्स है। तो प्रश्न नंबर हमने ये 5 भी कंप्लीट करवा दिया। तो मेरे प्यारे बच्चों इस क्लास में मतलब सेट 3 के कितने प्रश्न कंप्लीट करवाए, 1 से लेके 5 तक, ठीक है। इसके आगे के जो प्रश्न है अगली क्लास में करवा देंगे। अगर ये मेरी क्लास अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना अपने फ्रेंड सर्कल में। मिलते हैं अगली क्लास में, आज के लिए इतना ही काफ़ी है, धन्यवाद।